हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? This is Urvi and welcome to another video by pw skills। आज के लेक्चर में हम एक नया डेटा स्ट्रक्चर पढ़ रहे होंगे जिसका नाम है set. सेट काफ़ी तरह के होते हैं, unordered set, ordered set, multiset, ये सब हम आज के लेक्चर में कवर कर लेंगे एक ही बारी में, एक ही वीडियो में, ताकि आपको सब कुछ एक ही जगह से क्लियर हो जाए। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस भी हम प्रैक्टिस कर रहे होंगे। एंड एक चीज़ ध्यान रखना कि ये एक वीडियो में हम ये सारे टॉपिक्स पढ़ा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हमने कोई भी क्वेश्चन छोड़ा है या कोई भी सब टॉपिक छोड़ा है। We are covering everything related to sets in C plus plus in this video. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। लास्ट लेक्चर में अगर हम Recap करें तो संकेत सर ने आपको क्यू डेटा स्ट्रक्चर पढ़ाया था, उस पर क्वेश्चंस करवाए थे। एंड क्यू जो है हमने देखा था एक STL कंटेनर होता है। सिमिलरली सेट जो हम आज पढ़ने वाले हैं वो भी एक STL कंटेनर ही है। क्यूज के बारे में स्पेशल क्या पढ़ा था हमने कि क्यूज में फीफो फॉलो होता है, मतलब कि first in first out. Sets के बारे में क्या स्पेशल है वो हम अभी देख रहे होंगे। वील ट्राई टू अंडरस्टैंड कि sets की नीड क्या है C++ में, इस डेटा स्ट्रक्चर को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं कोड में। हम क्वेश्चंस uh, करेंगे, देखेंगे कि कैसे ट्रैवर्स करते हैं सेट को, इंसर्शन करते हैं, डिलीशन करते हैं, जो हम मोस्टली uh, सारे डेटा स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ रहे होते हैं। एंड then last में जो दूसरे Types of set हैं जो भी, वो हम कवर करेंगे अलॉन्ग विथ क्वेश्चंस। तो it's going to be an interesting video. Start करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि सेट का नीड क्या है। ठीक है, सेट जो है जैसे ही आप कहीं सुने तो आपको ये चीज़ ध्यान आनी चाहिए कि सेट में जो है यूनिक एलिमेंट्स स्टोर होते हैं। अब जैसे एरे की बात कर लेते हैं हम, एरे हमने पढ़ा था एक डेटा स्ट्रक्चर, वहाँ पे सपोज हमारे पास कुछ ऐसा डेटा है जिसमें काफ़ी सारे डुप्लीकेट वैल्यूज़ हैं। ठीक है, एंड सपोज ये वैल्यू जो है, जो डुप्लीकेट वैल्यूज़ है, ये हम किसी एरे में स्टोर कर रहे हैं या किसी भी और डेटा स्ट्रक्चर में स्टोर कर सकते हैं। लेकिन हम चाहते हैं कोई ऐसा डेटा स्ट्रक्चर हो जहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू स्टोर हुई ना, सिर्फ यूनिक वैल्यू स्टोर हो। मतलब कि हमारा ऐसा नीड हो कि हमें किसी डेटा की सिर्फ यूनिक वैल्यूज चाहिए हो। अब यहाँ पे यूनिक वैल्यूज क्या होंगी, वन, थ्री और टू, राइट। सिर्फ ये तीन यूनिक वैल्यूज हो, बाकी जो है वो सारी रिपीटेड वैल्यूज है। तो अगर कहीं पे भी हमें यूनिक वैल्यू स्टोर करनी है किसी डेटा स्ट्रक्चर में तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं set डेटा स्ट्रक्चर। सेट जो है वो एक इम्पॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है, मैं आपको बता देती हूँ। इंटरव्यू क्वेश्चंस में जब भी हमें आ, अपने सोल्यूशन को ऑप्टिमाइज करना होगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो कम करनी होगी, वहाँ पे सेट जैसे डेटा स्ट्रक्चर्स जो है हमारे काम आ रहे होंगे। तो ये एक इम्पॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है, ये एक इम्पॉर्टेंट लेक्चर है, इसलिए इसको हम अच्छे से समझेंगे। एंड आपको क्या करना है, एक दो नोट्स बनाते रहो साथ साथ और कोड करते रहो मेरे साथ साथ, ठीक है, ताकि लेक्चर के साथ साथ ही तुम्हें ये सारी चीज़ें जो है समझ में आ जाए, सीख जाओ, एकदम अंदर डिसॉल्व हो जाए तुम्हारे, डाइजेस्ट हो जाए, है ना। तो अब बात करते हैं कि सेट है क्या। इसके लिए तुम्हें चार चीज़ें याद रखनी है। क्या चार चीज़ें याद रखनी है? पहली चीज़ जो है वो मैं तुम्हें ऑलरेडी बता चुकी हूँ। Set is an S T L container. Set is an S T L container used to store used to store unique values. कौन सी वैल्यू? यूनिक वैल्यूज, ठीक है। तो ये एक STL कंटेनर है, मतलब कि स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी जो होती है C++ में, उसमें ऑलरेडी ये इंटरनली इम्प्लीमेंटेड है सेट, जो कि एक कंटेनर है जो कि क्या करता है, यूनिक वैल्यूज को स्टोर करता है। और क्या खासियत है, और क्या खासियत है सेट की? सेट की एक और खासियत है अपार्ट फ्रॉम कि it stores unique values, that is कि it stores values in ordered manner. Values, values are stored in ordered state. Ordered state का मतलब क्या हुआ कि ये वैल्यूज जो है या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में होंगी या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में, लेकिन जो भी वैल्यूज होंगी हमारे सेट के अंदर वो हमेशा ऑर्डर्ड ही रहेंगी। मतलब कि अगर वन मैंने इंसर्ट किया अपने सेट में और उसके बाद थ्री इंसर्ट किया और उसके बाद टू इंसर्ट किया, तो टू जो है वो थ्री के बाद नहीं, थ्री से पहले आएगा, ताकि मेरी वैल्यूज जो है वो हमेशा ऑर्डर्ड रहे। अगर ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में, अगर डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा तो वो थ्री टू वन स्टोर होगा, ठीक है। तो सेट में जो भी वैल्यूज हमारी स्टोर होती हैं, एक तो वो यूनिक होती है, number two they are in a ordered manner. Number three, Set में there is no indexing. Indexing हम जैसे एरेज में करते थे, वेक्टर्स में करते थे, to access any element in that container या इन दैट डेटा स्ट्रक्चर हम उसका इंडेक्स यूज करते थे। sets में इंडेक्सिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, देयर इज नो इंडेक्सिंग। फिर कैसे हम उनको आइडेंटिफाई करते हैं वैल्यूज को? Elements are identified, elements are identified by their own value, by their own value. अब इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मेरे पास एक set है जिसमें वैल्यूज है वन टू थ्री, तो ये वैल्यू टू जो है, अगर ये एक एरे होता तो वहाँ पे मैं इसको लिख रही होती एरे वन इंडेक्स पे जो भी वैल्यू है दैट इज टू, लेकिन यहाँ पे इंडेक्सिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, तो यहाँ पे मैं टू को आइडेंटिफाई कर रही हूँ विद द वैल्यू टू इटसेल्फ। मतलब कि sets में जो वैल्यूज होती हैं एलिमेंट्स की, उन्हीं से उनको आइडेंटिफाई किया जाता है। ठीक है, ये चीज़ अभी एकदम से डाइजेस्ट नहीं हो रही होगी शायद, क्योंकि अभी तक हमने कोई डेटा स्ट्रक्चर नहीं देखा है जहाँ पे वैल्यूज़ जो है वो अपने आप से ही आइडेंटिफाई हो रही हो, लेकिन जैसे जैसे हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि इसका मतलब क्या है, ये set में कैसे ट्रांसलेट होता है, जो ये चीज़ मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई है। ठीक है, तो डरने की बात नहीं है, समझ में सब आ जाएगा धीरे धीरे, बट इसको अभी आप लिख के रख लो, दिमाग में डाल लो कि elements in set are identified by their own values. Then number four बात क्या है कि once value is inserted in a set, it cannot be modified. मतलब कि एक वैल्यू अगर मैंने एक set में डाल दी तो उसको फिर मैं मॉडिफाई नहीं कर सकती, फिर वो कांस्टेंट बन जाती है। अब ये क्यों हो रहा है? मैंने आपको बताया कि elements are identified by their values in a set. एक set है टेन ट्वेंटी थर्टी, ठीक है, यहाँ पे इस पोजीशन पे जो वैल्यू है मुझे इसको चेंज करना है set में। सपोज मुझे यहाँ पे ट्वेंटी की जगह ट्वेंटी फाइव चाहिए फॉर एग्जाम्पल, तो अब वो वैल्यू ट्वेंटी को मैं इस पोजीशन पे जो ट्वेंटी है उसको ट्वेंटी फाइव नहीं कर सकती। अगर ये एरे होता तो मैं कर देती कि एरे वन इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो भी ट्वेंटी है, उसको ट्वेंटी फाइव कर दो। लेकिन ये है set. set में जो जो एलिमेंट्स हैं they are identified by their own values. तो ट्वेंटी की वैल्यू को जो है वो वैल्यू कांस्टेंट बन जाती है। जैसे ही मैं इसको set में इंसर्ट करती हूँ, मैं उसको मॉडिफाई नहीं कर सकती, अपडेट नहीं कर सकती। अगर मुझे यहाँ पे ट्वेंटी फाइव डालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे को पहले ट्वेंटी वैल्यू को हटाना पड़ेगा अपने set से और फिर मैं ट्वेंटी फाइव इंसर्ट कर सकती हूँ, ठीक है। एंड ट्वेंटी फाइव मैं इंसर्ट करूँगी तो वो आएगा यहीं पे, क्योंकि हमेशा मेरे एलिमेंट्स जो हैं वो सॉर्टेड रहते हैं, ठीक है। तो समझ में आया आपको, जो भी वैल्यूज़ हैं हमारी set में वो एक बार जाके कांस्टेंट हो जाती है, मैं उनको मॉडिफाई नहीं कर सकती, मैं उनको रिमूव करके इंसर्ट कर सकती हूँ कोई और वैल्यू, लेकिन जो एग्जिस्टिंग वैल्यूज़ है उसको मैं मॉडिफाई नहीं कर सकती, ठीक है। तो ये चार चीज़ें थी जो कि आपको set के बारे में ध्यान रखनी है। अब मैंने आपको बोला कि set जो है वो इम्पॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है इंटरव्यूज़ में, क्या क्या Advantages हैं set के, कहाँ कहाँ आपको इसके यूजेस दिख रहे होंगे। Let's discuss that now. Number one, जो कि हमने ऑलरेडी एस्टैब्लिश कर लिया है कि जहाँ पे भी हमें यूनिक वैल्यूज़ चाहिए, किसी हमारा कोई ऐसा डेटा है जहाँ से हमें सिर्फ यूनिक वैल्यू स्टोर करनी है, ऐसा डेटा स्ट्रक्चर जब हमें चाहिए तो हम set का इस्तेमाल कर रहे होंगे। सेकेंडली, जब भी हमें अपने डेटा को एक ऑर्डर्ड मैनर में स्टोर करना है तो अगेन हम set का इस्तेमाल कर रहे होंगे। अगर हम कोई और डेटा स्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल वेक्टर्स ले लेते हैं, वेक्टर्स को अगर हम यूज़ करते हैं, वहाँ पे अगर मैं कोई भी वैल्यू डालती हूँ वो लास्ट में ऐड हो जाती है, लेकिन अगर मुझे उसको ऑर्डर्ड रखना तो मुझे हर बारी जैसे मैं कोई वैल्यू इंसर्ट करती हूँ मुझे पूरे अपने वेक्टर को क्या करना पड़ेगा, सॉर्ट करना पड़ेगा। Every time insert an element I have to sort it. और वो चीज़ यहाँ पे इंटरनली होती है set में कि जैसे ही मैं कोई वैल्यू इंसर्ट करूँगी वो अपने वो सारे एलिमेंट्स को ऑर्डर्ड स्टेट में ही स्टोर करेगा, ठीक है। तो जब भी हमारा ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट है कि हमें ऑर्डर्ड स्टेट में रखना है अपने डेटा को, तो अगेन हम set का यूज़ कर रहे होंगे। थर्ड, set जो है वो डायनामिक साइज के होते हैं, ठीक है। तो डायनामिक साइज का मतलब क्या कि जब हम set को डिफाइन कर रहे हैं कोड में, we don't have to give its size, ठीक है। जैसे वेक्टर्स में भी होता था ये, आ, लेकिन एरेज में नहीं होता था। एरेज में हमें साइज जो है वो देना पड़ता था कि कितने एरे का हमें, कितने साइज का सॉरी हमें एरे मेमोरी में चाहिए। तो sets में क्या होता है कि यहाँ पे हमें साइज़ नहीं देना पड़ता, डायनामिकली जो है वो साइज़ इंक्रीज होता रहता है, जो मेमोरी एलोकेटेड होती है हमारे set को वो इंक्रीज होती रहती है dynamically as and when we insert more elements into our set.
तो डायनामिक साइज की वजह से there is no overflowing errors in our set. Number four, set को जो है फास्टर माना जाता है than some other data structures. क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो आपकी इंसर्शन है, जो आपकी डिलीशन है एंड जो आपका सर्च ऑपरेशन है, ये सारे ऑपरेशंस आपके set में these are of complexity O of log n, where n is the number of elements in your set. ठीक है, तो इस वजह से भी set को एडवांटेजेस माना जाता है because it is faster. And यहाँ पे अगर आपको थोड़ा सा लग रहा होगा कि कैसे ये तीनों operations O of log n complexity है, तो सर्च तो आप गेस कर सकते हैं ये बाइनरी सर्च के थ्रू इम्प्लीमेंटेड होता है। बाइनरी सर्च की क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखी थी हमने, ओ ऑफ लॉग एन देखी थी, राइट। तो यहाँ पे set में जो सर्च ऑपरेशन इम्प्लीमेंटेड होता है वो बाइनरी सर्च के थ्रू इम्प्लीमेंटेड होता है, इसलिए वो O of log n time complexity होती है। अगर इंसर्शन एंड डिलीशन की हम बात करें तो ये चीज़ शायद अभी आपको मैं नहीं ठीक से अच्छे से समझा पाऊंगी क्योंकि हमने बाइनरी सर्च ही नहीं कर रखा। sets जो है वो इंटरनली बाइनरी सर्च ट्री के थ्रू इम्प्लीमेंटेड होते हैं। If I am being exact तो it is red black tree, जो कि शायद आप लोगों ने नहीं सुना होगा, एंड इट्स फाइन क्योंकि हमने पढ़ाया ही नहीं है, तो we don't expect you to know this. But binary search tree जब हम पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा कि sets में इंसर्शन और deletion O of log n कैसे होती है। ठीक है, अभी के लिए आप मेरे को ट्रस्ट कर लो कि set में जो इंटरनली इंसर्शन और डिलीशन इम्प्लीमेंटेड होती है उसकी time complexity is O of log n, इसलिए set को फास्टर माना जाता है। अब sets के कुछ disadvantages भी हैं जिन यूज केसेस में हम sets को शायद प्रेफर नहीं कर रहे होंगे, किसी और डेटा स्ट्रक्चर को प्रेफर कर रहे होंगे इसके ऊपर, तो वो क्या है, तो क्या है नंबर वन, यहाँ पे हम एलिमेंट्स को एक्सेस नहीं कर पाएंगे यूजिंग इंडेक्सिंग। मैंने आपको बताया इंडेक्सिंग जो है वो यहाँ पे होती ही नहीं है set डेटा स्ट्रक्चर में, तो we can not access elements using their index. हम सिर्फ उनको उनके वैल्यू के थ्रू जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो अगर कोई ऐसा हमारा यूज़ केस है जहाँ पे हमें किसी इंडेक्स इंडेक्स कोई पर्टिकुलर इंडेक्स पे वैल्यूज़ को अपडेट करना है, चेंज करना है, वी नीड इंडेक्सिंग, तो वहाँ पे set डेटा स्ट्रक्चर को हम यूज़ नहीं कर रहे होंगे। Secondly, it uses more memory than array.
It uses more memory than array. क्यों? क्योंकि एरे जो है वहाँ पे जो मेमोरी एलोकेटेड होती है वो एक कंटिन्यूस ब्लॉक में होती है, लेकिन यहाँ पे जो मेमोरी एलोकेटेड होती है to every element it's in a different location, तो it will consume more memory. And thirdly it is not suitable for large data sets. Large data sets में हम इसको प्रेफर नहीं कर रहे होंगे। लार्ज डेटा sets जब भी हमारे पास हैं तो हम sets को नहीं प्रेफर कर रहे होंगे, क्योंकि इंसर्शन डिलीशन जो है वो यहाँ पे क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, ओ ऑफ लॉग एन, ठीक है, and that could be costly अगर हमें बहुत फ्रीक्वेंटली इंसर्शन एंड डिलीशंस करने हैं अपने डेटा स्ट्रक्चर में। तो, तो दिस इज़ अनदर केस जहाँ पे हम sets को प्रेफर नहीं कर रहे होंगे। अब फाइनली आते हैं इंटरेस्टिंग पार्ट पे, set को कोड में कैसे यूज़ करते हैं, कैसे डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। तो जैसे हमने अभी तक STL कंटेनर्स देखे हैं, आ, जैसे हम उनको डिक्लेयर कर रहे थे, it is in a similar fashion. हम सबसे पहले लिखते हैं set, वी डिफाइन set, उसका डेटा टाइप जो होगा, and then my set name, and then my set name, ठीक है। So this is how I will declare a set. And, uh, code में set यूज़ करने के लिए आपको उसकी हेडर फाइल भी इंक्लूड करनी पड़ेगी, हैशटैग इंक्लूड set, ठीक है। तो set is the header file for using set S T L container. तो आप वो अपने कोड में ऐड करने के बाद आप set जो है वो डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे डेटा टाइप जो है वो कुछ भी हो सकता है, आपका integer, character, boolean, any object. And अगर मुझे कोई इंटीजर डेटा टाइप का set क्रिएट करना है तो I can write set int set one, ठीक है, which is the set name. अगर मुझे इसमें कोई वैल्यूज इनिशियलाइज करनी है तो वो भी I can do by adding elements. अब यहाँ पे जब इनिशियलाइज कर रही हूँ तो मैं ज़रूरी नहीं है कि इनको ऑर्डर्ड स्टेट में ही भेजूँ, मैं इनको कोई भी अनऑर्डर्ड स्टेट में भी भेज सकती हूँ, लेकिन set में जब वो वैल्यू स्टोर होंगी तो वो ऑर्डर्ड स्टेट में ही होंगी, ठीक है। अब कौन से ऑर्डर में होंगी वो, तो ये चीज़ ध्यान रखना, by default, by default values are stored in increasing order, in increasing order, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो भी वैल्यूज़ आप इंसर्ट करोगे अपने set में वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में स्टोर होती जाएंगी। अब अगर आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में चाहिए वैल्यूज़ तो उसके लिए आप क्या करोगे, आपको एक कीवर्ड ऐड करना पड़ेगा। तो you will write set int, जो भी आपका डेटा टाइप है, let me write normalise form में, तो set data type greater data type set two, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये जो ग्रेटर डेटा टाइप कीवर्ड मैंने ऐड किया है, दिस विल मेक श्योर कि हमारा सेट में जो भी वैल्यूज अब स्टोर होंगी that will be in decreasing order, ठीक है। इसको मैं सेट नेम कर देती हूँ। यहाँ पे हम कुछ भी सेट नेम डिफाइन कर सकते हैं, right. And before seeing this in code, let's also check कि how do we insert elements into a set. Initialize कैसे करते हैं वो हमने देख लिया है। अब आई वांट टू चेक कि इंसर्ट कैसे कर सकती हूँ मैं, uh, एलिमेंट्स इनटू माई सेट। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं इंसर्ट फंक्शन, ठीक है। Set name, set name dot insert and whatever value we want to insert in our set. तो I can write set one dot insert four, set one dot insert three and so on. अब यहाँ पे मैं पहले फोर कर रही हूँ फिर थ्री ऐड कर रही हूँ, लेकिन थ्री जो है वो फोर से पहले ही स्टोर होगा, ठीक है। अगर जब तक बाय डिफ़ॉल्ट वो हो रहा है, जब तक मैंने ग्रेटर कीवर्ड नहीं पास किया है वाइल डिफाइनिंग माई सेट, तो वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही स्टोर होंगी वैल्यू। सो थ्री जो है वो फोर से पहले ही स्टोर हो रही होंगी। एक और बात जो यहाँ पे ध्यान रखनी है वो ये है कि इंसर्ट फंक्शन जो है आपका, उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, ओ ऑफ लॉग एन, ठीक है। And one more thing that you need to remember is that this function returns an iterator to the inserted value, ठीक है। हम normally set, set name dot insert value ही यूज़ कर रहे होंगे, लेकिन ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए जस्ट इन केस कि ये जो फंक्शन है it returns an iterator to the inserted value. Also यहाँ पे ये इन, ये क्या है, आइटरेटर। आइटरेटर हमने पहले थोड़ा बहुत पढ़ा है, जब भी हमने stl कंटेनर्स पढ़े हैं हमने आइटरेटर के बारे में भी पढ़ा है, मैंने आपको डिटेल में भी पढ़ाया था जब हम लिंक लिस्ट का stl कंटेनर पढ़ रहे थे, लेकिन फिर से I give you a refresher on this. Iterators are used to iterate through STL containers and इनको आप पॉइंटर्स की तरह समझ सकते हो। जैसे हम एरेज के लिए पॉइंटर का इस्तेमाल करते थे to iterate all of the elements, या फिर लिंक लिस्ट में भी हम आइटरेटर का इस्तेमाल कर, अ, सॉरी, पॉइंटर का इस्तेमाल करते थे। सिमिलरली stl कंटेनर्स में जब भी we have to traverse through all of the elements of my STL container या फिर iterate through all of them, तो आई यूज एन आइटरेटर, ठीक है।
इसको एक बारी कोड में देखते हैं। तो सबसे पहले sets यूज़ करने के लिए हमें उसकी हेडर फाइल इंक्लूड करनी पड़ेगी। And now to define a set of integer data type, I will write set int set one, and, uh, इसमें now I can insert values, set one dot insert three, set one dot insert two, set one dot insert one. ठीक है, अब यहाँ पे क्योंकि मैंने ग्रेटर कीवर्ड नहीं ऐड किया है तो by default these values will be stored in increasing order. ठीक है, now one thing I want to show you here is कि अगर मुझे इसका साइज चेक करना है तो that I can get using the size function. Set one dot size से मुझे अपने set का साइज मिल जाएगा। ठीक है, तो let's check the size of our set. तो यहाँ पे थ्री प्रिंट हो रहा है। अब सपोज मैं एक और एलिमेंट ऐड करूँ, अपने इंसर्ट करूँ इन माई set, ठीक है, which is a duplicate value. Three जो है ऑलरेडी प्रेजेंट है मेरे set में, मैंने दोबारा जो है थ्री इंसर्ट करा and then let me check again the size of my set. तो अभी भी जो साइज है वो थ्री ही आ रहा है, फोर नहीं आ रहा है। क्यों? Why is it the same size as before after inserting fourth element? क्योंकि हमारे set में सिर्फ यूनिक वैल्यू स्टोर होती है। ठीक है, I hope you got that कि अगर हम कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू स्टोर करने की कोशिश करेंगे तो वो चेक करेगा कि अगर ये वैल्यू ऑलरेडी प्रेजेंट है हमारे set में तो उसको दोबारा स्टोर नहीं करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे लेट्स राइट कि size remains same because duplicate value is added. ठीक है, and sets contain only unique values. ठीक है, तो ये चीज़ हम ध्यान रख रहे होंगे। अब मुझे देखना है कि मेरे set में ये जो वैल्यूज़ हैं थ्री टू वन, मुझे पता है कि तीन वैल्यूज़ प्रेजेंट है थ्री टू वन, मुझे देखना है कि क्या ये एक्चुअली ऑर्डर्ड स्टेट में है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो उसके लिए मुझे अपने set के सारी वैल्यूज़ को प्रिंट करवाना पड़ेगा। अब इन वैल्यूज़ को प्रिंट कराने के लिए I have to access all of the elements, iterate through all of the elements, and वो मैं कैसे कर सकती हूँ? यूजिंग एन आइटरेटर, जिसके बारे में जस्ट अभी हमने बात करी। तो for traversal of a set We will be using an iterator and यहाँ पे दो फंक्शंस हम यूज कर रहे होंगे for traversing the complete set. क्या है वो फंक्शंस? बिगिन एंड एंड। तो set name dot begin and set name dot end. ये फंक्शंस क्या करते हैं? Set name dot begin will give us an iterator pointing to the first element, the first element of my set. ठीक है, तो बिगिन फंक्शन से मुझे पता चल जाएगा कि मेरा set का फर्स्ट एलिमेंट कहाँ है, कहाँ से मेरे set की वैल्यूज जो है वो स्टार्ट हो रही हैं। फिर एंड फंक्शन जो होता है that returns me an iterator pointing to the position after the last element, after the last element of set. ये चीज़ ध्यान रखना है, इसमें कंफ्यूज होता है और मैं काफ़ी बारी बताती हूँ ये चीज़ कि एंड फंक्शन जो है it does not point to the last element of my set, बल्कि it points to the position after the last element of my set. तो अगर ये है मेरा set, तो बिगिन जो है, begin function will return me a pointer pointing to the first element जो कि 1 है मेरा, and end function will return me a pointer pointing to this position after my last element. अब इन दोनों फंक्शंस को यूज करके हम लोग कैसे अपने पूरे set को आइटरेट कर रहे होंगे, लेट्स सी दैट। सबसे पहले हम एक आइटरेटर बना लेते हैं which will be use to iterate from begin to end. ठीक है, हमारा आइटरेटर बिगिन आइटरेटर से स्टार्ट होगा एंड कहाँ तक जाएगा, एंड आइटरेटर तक। एंड और बिगिन आइटरेटर का मतलब यहाँ पे क्या है, जो भी मेरा एंड और बिगिन फंक्शंस जो आइटरेटर्स रिटर्न कर रहे हैं उनकी बात मैं कर रही हूँ। ठीक है, सो सबसे पहले आइटरेट करने के लिए हम एक आइटरेटर बना लेते हैं। एंड, uh, आइटरेटर कैसे डिफाइन करते हैं कोड में, तो सबसे पहले हम मेंशन करते हैं कि हमें किस STL कंटेनर के लिए आइटरेटर चाहिए। तो हमें set के लिए चाहिए और उसका डेटा टाइप क्या है, इंट। फिर we mention iterator and iterator का नाम।
तो now this I T R it is an iterator for the set S T L container. अब हमें क्या करना है, हमें आइटरेट करना है, ट्रावर्स करना है सारे एलिमेंट्स। तो उसके लिए हम एक लूप का इस्तेमाल कर सकते हैं। Let's use a for loop. तो फॉर लूप में हमारा ये जो आइटरेटर है ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा होगा, जो मेरा फर्स्ट एलिमेंट है मेरे सेट का वो कहाँ से मुझे मिलेगा उसकी position, set one dot begin function से। ठीक है, तो set one dot begin मुझे एक आइटरेटर दे रहा है जो कि फर्स्ट एलिमेंट को पॉइंट कर रहा है। ठीक है, अब ये आइटरेटर जो है ये कहाँ तक जाना चाहिए, जब तक ये एंड आइटरेटर तक ना पहुंच जाए। तो क्या कंडीशन हम लगाएंगे, जब तक हमारा iterator does not become equal to set one dot end, तब तक हम अपने आइटरेटर को आगे बढ़ाते रहेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ I hope सबको समझ में आ रही है। हम यहाँ पे ध्यान रखना, ये set one dot end function जो है this is returning us an iterator to the position after the last element of my set. तो वहाँ तक हम अपने आइटरेटर को लेके जा रहे होंगे जो हम ट्रैवर्स करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। एंड हर बारी अपने आइटरेटर को आगे बढ़ाने के लिए टू द नेक्स्ट पोजीशन, उसके लिए हम क्या करेंगे, I T R plus plus, I T R plus plus. ठीक है, एंड आप अपने जो एलिमेंट है उसको प्रिंट कैसे करेंगे, ये जो आइटरेटर है ये पॉइंट कर रहा है या फिर it holds the position of every element of my set. ठीक है, हर ट्रैवर्सल में it will point to या it will hold the position of the element of my set. अब उस एलिमेंट की वैल्यू प्रिंट करने के लिए what I do is I print star I T R. ठीक है, ये चीज़ समझ में आ रही है ना, क्योंकि आइटरेटर जो है that is holding the position of my element, उसकी वैल्यू प्रिंट करने के लिए I write star I T R. ठीक है, तो this will print all of the values in my set. Let's run this. ठीक है, तो ये वन टू थ्री हमारा प्रिंट हो रहा है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वैल्यूज प्रिंट हो रही है ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। अगर यहीं पे मैं अपने set वन की डेफिनेशन में ग्रेटर कीवर्ड यूज कर लूँ तो यहाँ पे अब जो वैल्यूज आपको दिखेंगी ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, राइट। सो By default we'll have increasing order. ठीक है, अब एक और तरीका है to print all of the values of my set using for each loop. ठीक है, तो वो कैसे यूज़ करते हैं, लेट्स सी दैट। इसको मैं कमेंट आउट कर देती हूँ। यहाँ पे हम देख रहे हैं ट्रैवर्सिंग a set, ठीक है, and, uh, here we were seeing insertion in a set. Cool. तो फॉर ईच लूप हम कैसे यूज कर सकते हैं यहाँ पे, we'll write for auto iterator, sorry, for auto value in my set 1. अब यहाँ पे क्या हुआ समझो, हम जो है ऑटो कीवर्ड यूज़ कर रहे हैं, इससे क्या हो रहा है कि हमें इस वैल्यू का डेटा टाइप डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ऑल्दो हमें पता है ये जो वैल्यू है मेरे सेट में they are of type integer data type, लेकिन ऑटो कीवर्ड यूज़ करने से ये जो, आ, वैल्यू वेरिएबल है इसका डेटा टाइप खुद से इन्फर हो जाता है। कैसे? हम बोल रहे हैं कि ये जो ऑटो वैल्यू है this is in set 1। अब set 1 जो है हमें पता है कि that is of integer data type, तो ये जो वैल्यू है इसका डेटा टाइप भी इंटीजर होगा। ठीक है, तो अगर मैं इस वैल्यू पे होवर कर रही हूँ तो it, it is telling me कि this is of integer data type. ठीक है, तो आप यहाँ पे इंट भी लगा सकते हो या फिर आप ऑटो कीवर्ड भी यूज़ कर सकते हो। सिमिलरली जहाँ यहाँ पे जब हम आइटरेटर जो है डिफाइन कर रहे हैं, आई कैन ईदर राइट कि I can create an iterator explicitly for set in of integer data type, या फिर मैं यहाँ पे जस्ट ऑटो आइटरेटर भी लिख सकती थी कि auto iterator is equal to set one dot begin, क्योंकि set one dot begin मुझे एक आइटरेटर रिटर्न कर रहा होगा टू द सेट। तो इसकी यहाँ पे भी आई टी आर की जो डेटा टाइप है, जो, um, सॉरी, आई टी आर का जो डेटा टाइप है वो खुद से जो है इन्फर हो जाएगा यूजिंग दिस ऑटो कीवर्ड। ठीक है, बट ऑटो कीवर्ड यूज़ करना पे हमेशा जो है आप देखो कंपाइलर वार्निंग देता है। ठीक है, it is not consider the best practice to use auto keyword in a language like C plus plus, but you can do that, that is an option for you. अगर आपको किसी वेरिएबल का डेटा टाइप नहीं पता है तो आप उसको यू ऑटो कीवर्ड को यूज़ कर सकते हो। तो for auto value in set 1 I can just write print value.
ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है इस लूप में, फॉर ईच लूप में इन एवरी आइट्रेशन जो मेरी वैल्यू है that is referring to each element of my set. देखो यहाँ पे ऑटो कीवर्ड यूज़ किया हमने तो वार्निंग आ रही है, राइट। लेकिन हमारा आंसर सही आ रहा है, वन टू थ्री हमारी सेट की वैल्यूज जो है वो प्रिंट हो रही है। Next let's discuss deleting elements from a set. ठीक है, तो हमने अभी इंसर्शन देख लिया है, ट्रावर्सल देख लिया है, let's now look at deleting. तो to erase any element from my set or delete any element, I use the erase function. तो वही जैसे हम इंसर्शन यूज़ कर रहे थे, set name dot erase and then यहाँ पे ब्रैकेट्स में क्या हो सकता है, now this can vary. या तो हम यहाँ पे वैल्यू पास कर सकते हैं सीधा, सपोज हमारा ये सेट है and I write set name dot erase two, तो टू जो वैल्यू है मेरे सेट में वो यहाँ से हट जाएगी, डिलीट हो जाएगी, राइट। तो this is one thing that I can do, I can pass the value. Second, I can also write set name dot erase position, मतलब कि I can pass the position of a particular element in my set. तो सपोज मेरे पास ये सेट है and I have an iterator pointing to this, ठीक है, this is an iterator which is pointing to this value. तो I can write that set name dot erase iterator, तो इस पोजीशन पे जो भी वैल्यू होगी that will get erased. Is set name dot erase start position से लेके एंड पोजीशन तक। तो अगर मुझे कोई रेंज ऑफ एलिमेंट्स डिलीट करना है अपने सेट से, तो I can pass two variables, start position and end position. यहाँ पे क्या होगा कि it will delete elements from start position including, including it till end position excluding it. यहाँ पे इट की जगह let me write end position ताकि क्लियर हो जाए थोड़ा। यहाँ पे क्या मेरा मतलब है कि स्टार्ट पोजीशन और एंड पोजीशन अगर मैं पास कर रही हूँ अपने इरेज फंक्शन में, तो स्टार्ट पोजीशन पे जो भी एलिमेंट होगा वो डिलीट होगा, लेकिन एंड पोजीशन पे जो एलिमेंट होगा वो नहीं डिलीट होगा। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मेरा सेट है One two three four five and I have two pointers two से लेके फोर तक, ठीक है। I have this start iterator यहाँ पे pointing at two and end iterator pointing at four. तो अब यहाँ पे अगर मैं लिखती हूँ S dot erase and I pass these two iterators, तो क्या होगा, टू और थ्री जो है वो डिलीट होगा, मतलब कि एंड आइटरेटर पे जो भी एलिमेंट होगा वो डिलीट नहीं होगा, राइट। तो ये चीज़ ध्यान रखना। ऑल्सो जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी यहाँ पे वो आप लोगों को पता है, जो मैंने आपको बताई थी, ओ ऑफ लॉग एन होगी फॉर डिलीशन, ठीक है। बट अगर हम ये वाला फंक्शन यूज़ करते हैं दिस वन, तो यहाँ पे जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो होगी O of n, where n is the number of elements in the range, ठीक है। फॉर दीज टू हम हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्स टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो क्या of O of log n. लेकिन अगर हम एक रेंज ऑफ एलिमेंट्स डिलीट करें अपने सेट में से तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, O of n where n is the number of elements in my range जो कि हम डिलीट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको कोड में देखते हैं, डिलीशन ऑफ एलिमेंट्स एंड uh, इसके लिए हम कुछ और वैल्यूज इंसर्ट कर देते हैं अपने सेट में, फोर एंड फाइव, ठीक है। नाउ सबसे पहले हम या तो सीधा वैल्यू जो है वो पास कर सकते हैं, for example I can pass set one dot erase four, ठीक है, एंड इससे क्या होगा, फोर जो वैल्यू होगी वो डिलीट हो जाएगी मेरे सेट से, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा है कि this is what I meant when I said कि सेट में जो वैल्यूज हैं they are identified by themselves, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे कोई इंडेक्स या पोजीशन ज़रूरी नहीं है कि पास करना है, मैं सीधा अगर जो एलिमेंट है उसकी वैल्यू भी पास करूँगी, सीधा फोर भी पास करूँगी तो वो फोर वाला जो एलिमेंट है वो डिलीट कर देगा अपने सेट में से, ठीक है। तो इसको प्रिंट करके देख सकते हैं हम। तो one two three four five था हमारा, तो one two three four five था हमारा set, and after deleting four it is one two three five. अगर यहीं पर हम एक और चीज़ कर सकते हैं, क्या हम फोर की पोजीशन भी सेंड कर सकते हैं। अब फोर की पोजीशन हम कैसे लाएंगे, उसके लिए हमें एक आइटरेटर चाहिए होगा। Suppose I create an iterator, auto iterator set one dot begin, ठीक है। set one dot begin क्या कर देगा, मुझे एक आइटरेटर दे देगा पॉइंटिंग टू वन, जो कि मेरा फर्स्ट एलिमेंट है मेरे सेट में। Now to get this iterator to point to four, मुझे क्या करना पड़ेगा, I will have to move this iterator. Iterator को हम मूव कर सकते हैं यूजिंग एडवांस फंक्शन, जहाँ पे मैं अपना आइटरेटर पास करती हूँ एंड कितने स्टेप्स से मुझे मूव करना है अपने आइटरेटर को वो पास करती हूँ, ठीक है। तो अब मेरा जो आइटरेटर आ जाएगा वो पहले वन पे था, अब मेरा आइटरेटर आ जाएगा at four after moving it by three steps. तो now if I write set one dot erase I T R, तो it will again erase four for me. Let's check. Okay, इसको यहाँ पे हम कमेंट आउट कर देते हैं। तो यहाँ पे अगेन फोर जो है वो डिलीट हो गया हमारे सेट में से। Now another thing we can do is delete a range of elements from my set. तो उसके लिए मुझे दो आइटरेटर्स चाहिए होंगे। सपोज हम दो आइटरेटर बना लेते हैं, एक स्टार्ट आइटरेटर जो कि set one dot begin पे मैं लगा रही हूँ, ठीक है, and I will move this by one step, ठीक है, ताकि अब ये वन से टू पे पॉइंट कर रहा है, two element in my set, जो सेकेंड एलिमेंट है मेरे सेट में, ठीक है। एंड एक और आइटरेटर बनाते हैं, auto end iterator is equal to set one dot begin, and I will move this end iterator using the advance function, जहाँ पे मैं अपना आइटरेटर पास करूँगी और कितने स्टेप से मुझे इसको मूव करना है वो पास करूँगी, ठीक है। तो now if I write set one dot erase from start iterator to end iterator, ठीक है, तो स्टार्ट आइटरेटर कहाँ पॉइंट कर रहा है, this is pointing to two, and end iterator कहाँ पॉइंट कर रहा होगा, टू फोर, ठीक है। मैंने बिगिन पे लिया है और फिर उसको तीन स्टेप से आगे बढ़ा दिया, तो अब वो फोर पे पॉइंट कर रहा होगा। तो now if I erase start iterator से एंड आइटरेटर तक, तो आप देख रहे हो टू और थ्री जो है मेरे सेट में से डिलीट हो गया, टू एंड थ्री। फोर नहीं डिलीट हुआ है क्योंकि जो एंड आइटरेटर वाला एलिमेंट होता है वो डिलीट नहीं होता है इरेज फंक्शन में, स्टार्ट आइटरेटर वाला होता है डिलीट, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है हमें। तो let's look at some of the other member functions जो कि हमारे सेट कंटेनर पे है। काफ़ी सारे फंक्शंस होते हैं for every S T L container, तो सारे आपको नहीं लर्न करने हैं, जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। एज एंड व्हेन हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, आपको पता चलता रहेगा कौन से कॉमन वंस हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
सबसे पहले यहाँ पे साइज वाला जो फंक्शन है वो मैंने आपको बता दिया है। It is used to get the size of my set. There is also a function max size which gets the maximum number of elements the set can hold. तो आपको पता है set जो है वो डायनामिक होता है, मतलब कि डायनामिक साइज होता है, डायनामिकली मेमोरी एलोकेट होती है हमारे set को। तो साइज़ जो है वो हमें देगा कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे set में ऑलरेडी है, लेकिन मैक्स साइज जो है वो कुछ बिगर वैल्यू होगी जो कि मेमोरी में मेरे set को एलोकेटेड है। एंड एज एंड व्हेन मेरा size of the set reaches the max size, कुछ जो है रिलेशन होता है कि जैसे ही साइज जो है वो मैक्स साइज के नियर आता है तो मैक्स साइज जो है वो खुद से और बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये इंटरनल इम्प्लीमेंटेशन होती है जहाँ पे max size increases itself as size increases and max size अगर आप प्रिंट करके देखेंगे set के लिए तो कोई बड़ी वैल्यू जो है वो आ रही होगी। Then there is empty function जो कि हमें बताता है कि हमारा set जो है वो एम्प्टी है या नहीं। So it returns true if empty, else false. अगर हमारा set एम्प्टी होगा तो it will return true, वरना it will return false. Another function is clear function जो कि हमारे set को एम्प्टी कर देता है, removes all elements from set. Then there is find function which is important. तो फाइंड फंक्शन क्या करता है, it returns position of element, जो भी हम सर्च कर रहे हैं, जो भी हम फाइंड कर रहे हैं, it returns position of element if present, else returns end iterator. ठीक है, तो इसको अगर हम कोड में देखें तो for example I want to find कि मेरे set में फोर प्रेजेंट है या नहीं, ठीक है। तो उसके लिए I will use the find function, set one dot find and four. अब ये वैल्यू, इससे मुझे कैसे पता चलेगा कि फोर जो है वो प्रेजेंट है या नहीं, क्योंकि ये मुझे कोई बुलियन वैल्यू नहीं रिटर्न कर रही है। ये मुझे क्या रिटर्न कर रही है, मुझे एक आइटरेटर रिटर्न करेगा टू दिस पोजिशन फोर अगर फोर प्रेजेंट हुआ, और अगर फोर नहीं प्रेजेंट हुआ तो it will return me एंड आइटरेटर, ठीक है। तो क्या मैं चेक कर सकती हूँ कि क्या कि ये फंक्शन मुझे एंड आइटरेटर रिटर्न कर रहा है या नहीं, है ना। अगर एंड आइटरेटर मुझे ये फंक्शन रिटर्न कर रहा है तो मतलब कि फोर प्रेजेंट नहीं है। अगर एंड आइटरेटर मुझे रिटर्न नहीं कर रहा है तो मतलब कि फोर प्रेजेंट है, ठीक है। एंड एंड आइटरेटर मुझे मिल सकता है इजीली, कैसे, set one dot end function से मुझे एंड आइटरेटर मिल जाता है। तो मैं यहाँ पे एक इफ कंडीशन लिखूंगी कि क्या set one dot find is not equal to set one dot end. Not equal to का मतलब हमारा सेट में फोर एलिमेंट इज प्रेजेंट, ठीक है। तो we can say value is present and else, else मतलब कि set one dot find हमें set one dot end return कर रहा है, हमें एंड आइटरेटर रिटर्न कर रहा है। तो उस केस में we will, we can print कि वैल्यू इज नॉट प्रेजेंट, ठीक है। तो अगर मैं इसको प्रिंट करने की कोशिश करती हूँ तो यहाँ पे वैल्यू इज प्रेजेंट आ रहा है, मतलब कि फोर प्रेजेंट है। यहीं पे अगर मैं फोर की जगह सेवन सर्च करूँ अपने सेट में तो यहाँ पे प्रिंट हो रहा है कि value is not present, right. तो this is how we use the find function in set to determine कि कोई भी एलिमेंट हमारे सेट में प्रेजेंट है या नहीं। Then there is also count function which returns number of occurrences of an element. कि एक एलिमेंट हमारे सेट में कितनी बार प्रेजेंट है, that will be return by this count function. अब हमारे जो सेट है उसमें सारी वैल्यूज़ यूनिक हैं, मतलब कोई भी वैल्यू जो है वो दो बारी प्रेजेंट नहीं होगी, एक ही बारी प्रेजेंट होगी। तो सारी वैल्यूज़ के लिए हमें यहाँ पे वन ही मिल रहा होगा। अगर वो वैल्यू प्रेजेंट नहीं होगी तो हमें ज़ीरो मिल रहा होगा काउंट फंक्शन से, अगर वो वैल्यू प्रेजेंट होगी तो हमें वन मिल रहा होगा, ठीक है। Then there are two more functions, lower bound and upper bound. Lower bound क्या करता है, मैं इसको पहले थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ क्योंकि काफ़ी हौच-पौच हो रहा है। So lower bound function, this returns the element if it is present, else the value Else returns just greater value. मतलब कि मेरा अगर जो सेट है that is 10, 20, 30, 40, and यहाँ पे मैं सर्च करूँ s dot lower bound 25, तो ये मुझे क्या रिटर्न करेगा? 25 प्रेजेंट नहीं है हमारे सेट में। अगर प्रेजेंट होता तो it would return me the iterator to this element. अगर वो प्रेजेंट नहीं है तो it will return just greater value. Just greater value क्या है? 25 के बाद 30, ठीक है, तो this will return me 30। And there is another function called upper bound. ये क्या करता है? It returns the next greater value. It always returns the next greater value. So again, if this is my set 10, 20, 30, 40, and I write s dot upper bound, s dot upper bound 20, तो it will return me जो भी 20 के बाद greater value होगी, ठीक है, it won't return me 20, although 20 is present here. Lower bound function would have returned me pointer to 20, iterator to 20. Upper bound function will return me the next greater value, which is 30. So this will return me 30. ठीक है। Now some revision, begin and end function के लिए मैंने आपको भी दोबारा नहीं बताया था, लेकिन begin और end function हमने अच्छे से समझ लिया, traversal समझते हुए भी कि इनका मतलब क्या होता है। To revise, begin function will return me an iterator to the first element of my set. अगर ये मेरा, अगर ये मेरा सेट है तो यहाँ पे begin function will return me an iterator to the first element of my set. First element कौन सा है? 1. And end function will return me an iterator to the position after the last element. 5 के बाद जो पोजीशन है उस पर एक iterator मुझे रिटर्न होगा by end function. There also are begin and r end. अब ये क्या होते हैं? R begin will return an iterator to first element of set in reverse order. In reverse order. Similarly, R end will return an iterator to to last position नहीं, to position after last element in reverse order. ठीक है, तो in reverse order is the keyword here. This is the difference between R begin and begin and R end and end. कि आर बिगिन जो है वो फर्स्ट एलिमेंट पे आइटरेटर देता है मुझे, लेकिन रिवर्स ऑर्डर में। तो अगर ये मेरा सेट है तो इसके रिवर्स ऑर्डर में मेरा पहला एलिमेंट क्या होगा? अभी मेरा पहला एलिमेंट वन है, लेकिन रिवर्स एलिमेंट में पहला एलिमेंट क्या होगा? फाइव। तो R begin will give me an iterator to five. Similarly R end क्या देगा? It will give me an iterator to the position after the last element but in reverse order. तो ये जो मेरा सेट है, दिस इज माई सेट, इसको रिवर्स करने के बाद मेरा लास्ट एलिमेंट क्या होगा? वन। वन के बाद वाली जो पोजिशन होगी that will be return to me by R end function. ठीक है, तो इस डायग्राम से ध्यान रखना इन चारों फंक्शंस का meaning, begin end, R begin and R end. जो आर लिखा है बिगिन और एंड के आगे, इसी से तुम्हें याद आना चाहिए कि this is in reverse order. ठीक, let's look at some MCQs now. तो हमें एक क्वेश्चन दिया है, हमें बताना है इसका आउटपुट क्या होगा। तो यहाँ पे हम एक सेट क्रिएट कर रहे हैं जहाँ हमने काफ़ी सारी वैल्यूज इंसर्ट करी है एंड देन हम फॉर ईच लूप यूज़ कर रहे हैं to print these values of my set. तो because this is a set, तो जो भी वैल्यू स्टोर हो रही होंगी मेरे सेट में वो होंगी यूनिक वैल्यूज। ठीक है, तो यहाँ पे यूनिक वैल्यूज क्या क्या है? यहाँ पे है यूनिक वैल्यूज वन है, टू है, थ्री एंड फोर है, और ये वैल्यूज ऑल्सो इंक्रीजिंग ऑर्डर में स्टोर हो रही होगी। तो मेरा आंसर क्या होगा? टी। ठीक है, easy. Next, consider this set. Let's say we need to check if two is present in the set S or not. Which of the following code statements will do the needful? तो try to do this अपने आप से, हम ऑल्दो डिस्कस कर चुके हैं, लेट्स डिस्कस दिस, uh, एक बार और। तो यहाँ पे अगर हम देखें, फर्स्ट जो हमारा ऑप्शन है ए ऑप्शन, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम एक इफ कंडीशन लगा रहे हैं एंड टू हमें देखना है कि हमारे सेट में प्रेजेंट है या नहीं। तो उसके लिए हम S dot find function use कर रहे हैं जब हम टू पास करें। नाउ एस डॉट फाइंड अगर हमें एस डॉट एंड दे देता है तो मतलब कि वो वैल्यू प्रेजेंट नहीं होगी, एंड अगर नॉट इक्वल टू है तो मतलब कि वो वैल्यू प्रेजेंट हो गई, जैसे अभी हमने कोड में भी देखा था। तो this is the right way to look if two is present in my set और नॉट। बी ऑप्शन क्या है, एस डॉट काउंट टू। तो काउंट फंक्शन हमें क्या कर, रिटर्न करता था, हमें नंबर ऑफ अकरेंसेस रिटर्न करता था। तो अगर टू प्रेजेंट होगा तो it will return me वन, अगर टू प्रेजेंट नहीं होगा तो it will return me zero. ठीक है, तो इस फंक्शन से भी मैं चेक कर सकती हूँ कि टू प्रेजेंट है या नहीं मेरे सेट में। सी ऑप्शन क्या है, इफ एस डॉट फाइंड। अब यहाँ पे ये जो फाइंड फंक्शन है ये कोई हमें बूलियन वैल्यू नहीं रिटर्न कर रहा है, तो मैं इसको इफ इफ स्टेटमेंट में यूज़ नहीं कर सकती। ठीक है, because this is not a condition जो चेक हो रही है एस डॉट फाइंड से। एस डॉट फाइंड जो है हमें एक आइटरेटर देगा, या तो टू पे अगर वो प्रेजेंट होगा, या फिर it will give me an end iterator अगर टू प्रेजेंट नहीं होगा। ठीक है, तो this is wrong, I can not use this directly. Then D option is if S dot count is not equal to S dot end. तो यहाँ पे एस डॉट एंड जो है वो एक आइटरेटर है, आइटरेटर रिटर्न करे, और एस डॉट काउंट जो है वो कुछ हमें नंबर रिटर्न कर रहा है, नंबर ऑफ अकरेंसेस। तो हम इन दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते एक दूसरे से, राइट? तो दिस इज ऑल्सो रॉन्ग। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए एंड। तो अब बारी आती है कुछ क्वेश्चंस करने की, जो भी अभी तक हमने पढ़ा है उस पर। तो फर्स्ट coding क्वेश्चन जो हम करने वाले हैं, Cherry's birthday is coming this month and she wants to plan a birthday party and is preparing an invite list with her friend. She asks her friend to tell her names to add to the list. Ashi is a random guy and, uh, okay, Ashi is a guy, not a girl, and keeps coming up with names of people randomly to add to the invite list, and even if the name is already on the list. Cherry hates redundancy and hence enlists the names only once. Find the final invite list that contains names without any repetition. तो basically चेरी जो है अपने फ्रेंड को बोल रही है कि बर्थडे पार्टी पे किन किन लोगों को बुलाना है उनकी लिस्ट बनाते हैं, लेकिन उसका जो फ्रेंड है आशी वो रैंडमली लोगों के नाम ले रहा है एंड रेपिटेटिव नेम्स भी ले रहा है। तो चेरी जो है अपने फ्रेंड्स के नाम आ, जो भी उसके इनवाइट लिस्ट पे है वो ऐसे स्टोर करना चाहती है कि कोई भी रिडंडेंसी ना हो, मतलब कि ओनली यूनिक वैल्यूज आए उसके इनवाइट लिस्ट में। जब भी हमें यूनिक वैल्यूज चाहिए हो तो हमें कौन हेल्प करता है, सेट। तो यहाँ पे हमारे इनपुट में क्या होगा, will be given an integer n and the number of names that Ashi pops up with, and हम जो है इन नेम्स को एक सेट में स्टोर कर सकते हैं, जैसे जैसे ये वैल्यूज जो है आती रहेंगी हमें इनपुट मिलता रहेगा, सो दैट हमारे सेट में ओनली यूनिक वैल्यूज हों। ठीक है, एंड आउटपुट में ये भी लिखा है कि the names in the final invite list are sorted lexicographically. तो that also will be ensure अगर हम set यूज़ करते हैं, क्योंकि set में हमारी यूनिक वैल्यूज़ भी होती हैं एंड वो वैल्यूज़ सॉर्टेड भी होती हैं। तो हम क्या करेंगे, एक set बनाएंगे किस डेटा टाइप का। अब हमें अपने set में नेम्स स्टोर करने हैं, तो हमारे set का डेटा टाइप जो होगा वो होगा स्ट्रिंग। तो set स्ट्रिंग इनवाइट लिस्ट नाम का हम एक set बना लेते हैं एंड uh, हम एक लूप लगा सकते, हमें एक पहले एन जो है इंटीजर मिल रहा होगा एज इनपुट कि कितने नंबर ऑफ फ्रेंड्स हमें इनपुट में मिल रहे होंगे, कितने नंबर ऑफ नेम्स हमें इनपुट में मिल रहे होंगे। एंड uh, हम अब एक लूप लगा सकते हैं कि while n minus minus, while n minus minus meaning ये लूप जो है एन टाइम्स चलेगा। एन टाइम्स हम क्या करेंगे, एक स्ट्रिंग बनाते हैं स्ट्रिंग नेम, जो कि हम यूज़र से इनपुट लेंगे एंड then हम हर नाम को अपने set के अंदर डाल देंगे। तो we'll say invite list dot insert जो भी हमारा नेम है, right. And once this is done तो हमें क्या करना है, अब हमें अपने set के अंदर जो भी सारे नेम्स हैं उनको प्रिंट करना है, right, with each name in a new line. तो हम एक लूप लगा देंगे कि for auto name in invite list, for every name in invite list print the name. ठीक है, so that's an easy question, right. यहाँ पे कुछ ज़्यादा सोचने वाला नहीं था, this is a direct question जहाँ पे आपको बस डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ दिखाना था मुझे, जो set डेटा स्ट्रक्चर है उसको हम कैसे यूज़ करते हैं, कहाँ यूज़ करते हैं। एंड uh, यहाँ पे let's give some input, 5 names and I give some names, Tia, Ria, Pia, Sia and then Pia again. Okay, तो this was my input and this is the output जो लास्ट के 4 नेम्स हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं all of these names they are sorted lexicographically and they do not have any redundancy. ठीक है, इसको हम बेटर आउटपुट कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम प्रिंट कर देते हैं प्रिंटिंग इनवाइट लिस्ट।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारी invite list without any redundancy and lexicographical order में प्रिंट हो गई है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते हैं। So now we are given two vectors v1 and v2 and we have to find out the common elements between the two and return the sum of them. तो दो वेक्टर्स में कुछ कुछ एलिमेंट्स हमें दे रखे हैं। अब इन वेक्टर्स के बीच में जो कॉमन एलिमेंट्स हैं उनका सम हमें निकालना है। तो यहाँ पे अगर हम देखें जो सैम्पल इनपुट हमें दे रखा है इसमें वी वन और वी टू में जो कॉमन एलिमेंट्स है वो क्या है, टू है और थ्री है, और कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो टू एंड थ्री को ऐड करके जो आउटपुट आएगा वो हमें इस क्वेश्चन में आउटपुट देना है। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे कर सकते हैं, हमें बेसिकली जो सम निकालना है वो तो ईजिली हो जाएगा। हमें क्या करना है, हमें कॉमन एलिमेंट्स को निकालना है दोनों वेक्टर्स में। तो या तो हम ऐसे कर सकते हैं कि for every element in V one हम चेक करें कि क्या वो एलिमेंट वी टू में प्रेजेंट है या नहीं, ठीक है, या फिर for every element in V two we can check कि वो वी वन में प्रेजेंट है या नहीं। सपोज यहाँ पे वी वन छोटा है तो हम ये लेते हैं कि वी टू का हर एलिमेंट हम चेक कर रहे हैं कि वो वी वन में प्रेजेंट है या नहीं। अगर वो प्रेजेंट है तो वी नो कि इट्स अ कॉमन एलिमेंट। तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, O of M into N हो जाएगी, where M and N are the sizes of both the vectors, क्योंकि हमें, हमें for every element in one of the vectors we have to check पूरा अदर वेक्टर कि वो प्रेजेंट है या नहीं, राइट। तो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी उस केस में O of M into N हो जाएगी। Now can we do better than that? यहाँ पे हमें एवरी एलिमेंट को सर्च करने के लिए in the other vector O of N time लग रहा है, लेकिन अगर हम यहाँ पे सेट यूज़ कर पाए तो सेट में सर्च का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, O of log N, right. तो हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एक वेक्टर के एलिमेंट्स को हम सेट के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वी वन के सारे एलिमेंट्स को हमने सेट के अंदर इंसर्ट कर दिया, तो वहाँ पे कितने एलिमेंट्स होंगे, वन टू एंड थ्री, क्योंकि सेट में सिर्फ यूनिक वैल्यू स्टोर होती है तो ये सारी वैल्यूज ही स्टोर होंगी सेट में से, वन टू थ्री स्टोर होगा। एंड अब जो भी वी टू में वैल्यूज़ हैं हम उन सब के लिए चेक कर सकते हैं कि क्या वो वैल्यू मेरे सेट में प्रेजेंट है या नहीं। तो अब हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, हम पहले अपने वेक्टर वी वन, सपोज इसका साइज है एन और वी टू का साइज है एम, तो हम पहले अपने वेक्टर वी वन के सारे एलिमेंट्स को सेट के अंदर इंसर्ट करेंगे। इंसर्शन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है सेट में, लॉग एन। तो सारे एलिमेंट्स को इंसर्ट करने के लिए तो सारे एलिमेंट्स को सेट में इंसर्ट करने के लिए टाइम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी n into log of जितने भी हमारे यूनिक एलिमेंट्स हैं वी वन में, ठीक है। तो that is the size of this set, let's take it T, plus हम वी टू के सारे एलिमेंट्स सर्च कर रहे होंगे इस सेट में, तो m होगा for all of the elements of this set and log t होगा for searching the elements in this set. So this comes out to be n plus m log t, where t is the number of unique elements in our vector 1. So that would come out to be our time complexity in this case अगर हम set use करते हैं यहाँ पे, ठीक है। Let's look at the solution now. तो सबसे पहले हम दो वेक्टर्स यूजर से इनपुट ले लेते हैं of size n and m. We'll create a vector int v1 of size n and a vector int v2 of size n. And यहाँ पे let's also include vector, ठीक है। तो हमने जो है इनपुट ले लिया दो वेक्टर्स, अब हमें फाइंड करनी है इनके कॉमन एलिमेंट्स का सम। तो आंसर सम एक वेरिएबल बना लेते हैं जिसमें हम कॉमन एलिमेंट्स का सम जो है वो स्टोर कर रहे होंगे। एंड, uh, हम क्या करना है, सबसे पहले वी वन के एलिमेंट्स को एक सेट में डाल लेते हैं। तो let's create a set, set int S one, and, uh, हम क्या करेंगे, अपने एलिमेंट्स इन वी वन को डाल देंगे अपने सेट में। तो we'll write set one dot insert element, ठीक है। फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकेंड स्टेप, हम लूप करेंगे through all of the elements in our second vector and we'll search कि if s1 dot find element is not equal to s1 dot end, मतलब कि, मतलब कि this element is present in our set. If this element of v2 is present in the set, तो मतलब it's a common element, तो हम अपने आंसर सम में इसको ऐड कर देंगे, राइट? वरना we don't need to do anything. And last में we'll print our answer as answer sum. So let's enter two sizes for our vectors, 5 and 6, ठीक है, and elements of v1 and elements of v2.
तो यहाँ पे कॉमन एलिमेंट्स क्या है? कॉमन एलिमेंट्स है one two three. One two three का सम क्या आया? Six. So that's our output, right? This is also not a very difficult question. You should have been able to do this. Let's look at the next one, जो कि है check if a string has all English alphabets. तो हमें एक स्ट्रिंग दे रखी है जिसमें कैरेक्टर्स हैं, जिसमें कैरेक्टर्स हैं, कौन कौन से कैरेक्टर्स हैं, अल्फ़ाबेट्स हैं, या तो स्मॉल केस या फिर अपर केस, एंड हमें चेक करना है क्या है उसमें सारे इंग्लिश कैरेक्टर्स हैं फ्रॉम ए टू जेड या फिर नहीं। जैसे कि इस इनपुट स्ट्रिंग में हमारे सारे कैरेक्टर्स प्रेजेंट हैं एंड इस इनपुट स्ट्रिंग में हमारे सारे कैरेक्टर्स प्रेजेंट नहीं है ए टू जेड। तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि वो अपर केस है या लोअर केस, हमें फ़र्क पड़ता है कि सारे English characters A to Z हमारे स्ट्रिंग में प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। तो एक इसका जो ब्रूट फोर्स सोल्यूशन हम सोच सकते हैं कि for every alphabet A to Z हम एक लूप लगाएं एंड चेक करें कि हमारे स्ट्रिंग में वो प्रेजेंट है या नहीं। अगेन उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा हो जाएगी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी 26 into whatever the length of the given input string is. Now can we do better? सबसे पहले तो हम चेक कर सकते हैं कि अपने इनपुट स्ट्रिंग की लेंथ जो है वो 26 से कम नहीं होनी चाहिए। अगर वो 26 से कम है लेंथ तो मतलब देयर इज़ नो वे कि उसमें सारे कैरेक्टर्स प्रेजेंट होंगे। तो इस केस में तो हम अपना जो भी स्ट्रिंग है उसमें फॉल्स रिटर्न कर देंगे, नो रिटर्न कर देंगे, ठीक है। अब सपोज इसमें 26 अल्फ़ाबेट्स है या फिर 26 से ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स हैं, अगर 26 से ज़्यादा उसमें उसकी लेंथ है हमारी स्ट्रिंग की, तो मतलब कि उसमें कुछ रिपीटेड कैरेक्टर्स हैं, मतलब उसमें कुछ रिपीटेड कैरेक्टर्स हैं। तो उन रिपीटेड कैरेक्टर्स को कैसे हम रिमूव कर सकते हैं? By putting them into a set. अगर मैंने सेट में सारे अपने कैरेक्टर्स को डाला तो रिपीटेड वाले जो भी कैरेक्टर्स होंगे वो रिमूव हो जाएंगे एंड then उसके बाद हमारी जो लेंथ आनी चाहिए वो होनी चाहिए 26। अगर वो 26 हुई तो मतलब कि हमारे जो स्ट्रिंग है उसमें हमने सारे जो डुप्लीकेट अल्फ़ाबेट्स हैं वो हटा के if the if the length of the set या size of the set is coming out to 26 means it has all of the characters from sorry alphabets from A to Z. अगर 26 नहीं है तो मतलब कि 26 से कम तो नहीं होगी, वो तो हमने पहले ही चेक कर लिया। अगर 26 से ज़्यादा है अगर 26 नहीं है, उससे कम है या ज़्यादा है, तो मतलब कि 26 characters A to Z present नहीं है, तो उस केस में we can return no. Also ऐसा भी हो सकता है कि हमारी इनपुट स्ट्रिंग में ए प्रेजेंट हो और फिर स्मॉल केस में और फिर ए प्रेजेंट हो अपर केस में, राइट right? तो सेट में जब हम इन कैरेक्टर्स को स्टोर करेंगे तो these will be stored as different values, है ना। ए अलग वैल्यू होगा और कैपिटल ए अलग वैल्यू होगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपनी सारी वैल्यूज़ को या तो हम अपर केस में कन्वर्ट कर लें या फिर लोअर केस में कन्वर्ट कर लें और फिर हम उनको अपने सेट में डालें टू चेक कि सेट की लेंथ जो है वो 26 आ रही है या फिर नहीं, ठीक है। तो बिफोर चेकिंग की, before putting all the characters and set in the set and checking कि उसकी लेंथ 26 है या नहीं, we will have to convert all to lower case और अपर केस, ठीक है। तो हमें यहाँ पे एक्सप्लिसिटली चेक नहीं करना पड़ेगा हर कैरेक्टर के लिए कि वो प्रेजेंट है या नहीं अपने सेट में। हमें बस अपने सारी पूरी जो स्ट्रिंग के कैरेक्टर्स है उनको एक सेट में डालना है। अगर उसकी लेंथ जो है वो 26 आती है, मतलब कि हमारे सारे कैरेक्टर्स प्रेजेंट है। एंड ये करने से पहले हम सारे कैरेक्टर्स को अपर केस या लोअर केस में कन्वर्ट कर देंगे ताकि कैपिटल ए या and sorry small A capital A जो है वो एक ही वैल्यू हो, दो दो वैल्यूज ना हो इन द सेट. तो इसको कोड में देखते हैं आप। हम सबसे पहले यूज़र से जो है इनपुट स्ट्रिंग ले लेंगे, string input, and let's create a function bool check all alphabets, जहाँ पे हमें एक स्ट्रिंग मिल रही होगी एंड इस स्ट्रिंग पे हमें चेक करना है कि सारी अल्फ़ाबेट्स प्रेजेंट है यानी 26 alphabets from A to Z. तो सबसे पहले हमें क्या चेक करना था कि अगर हमारे स्ट्रिंग की length is is less than 26 तब तो पक्का ही हमारे स्ट्रिंग में सारे अल्फ़ाबेट्स नहीं हो सकते, तो हम यहीं पे रिटर्न फॉल्स कर जाएंगे। सेकेंडली हमें क्या करना था, अपने स्ट्रिंग के सारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं, सारे जो कैरेक्टर्स हैं, उनको या तो लोअर केस में कन्वर्ट करना है या फिर अपर केस में। तो उसके लिए एक हम फंक्शन यूज़ करते हैं ट्रांसफॉर्म। जब भी हमें अपने स्ट्रिंग, वेक्टर या किसी के भी हर एक एलिमेंट को अपडेट करना है तो उसके लिए ट्रांसफॉर्म फंक्शन यूज़ होता है। कैसे यूज़ होता है देखो ध्यान से। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पास करते हैं इनपुट आइटरेटर फर्स्ट, मतलब कि जहाँ से हमें अपनी स्ट्रिंग को देखना स्टार्ट करना है वहाँ से एक आइटरेटर, फिर जहाँ तक स्ट्रिंग को देखना है, जहाँ तक स्ट्रिंग पे काम करना है वो आइटरेटर, इनपुट आइटरेटर लास्ट। फिर जो भी चेंज करने के बाद तुम्हारा आउटपुट आ रहा है वो कहाँ लिखना है, कहाँ राइट करना है, उसके लिए एक output iterator for the result and then जो भी आपको ऑपरेशन करना है on every character of my string वो, ठीक है। तो इनपुट आइटरेटर फर्स्ट कहाँ से हमें अपनी स्ट्रिंग को देखना स्टार्ट करना है, एस डॉट बिगिन से। कहाँ तक देखना है, एस डॉट एंड तक। और जो हमारा रिजल्ट आएगा वो हमें कहाँ लिखना है, जैसे हमने किसी अल्फ़ाबेट को लोअर केस में कन्वर्ट किया तो उसको हम कहाँ लिखेंगे, वहीं पे लिख देंगे। तो जो रिजल्ट का आइटरेटर होगा वो भी एस डॉट बिगिन ही होगा। मतलब कि अगर आपको कहीं और लिखना होता, सपोज जो रिजल्ट आ रहा है आपका after converting all the alphabets to lower case, तो वो आपको लास्ट में लिखना होता अपने स्ट्रिंग का, तो आप वहाँ पे यहाँ पे वो आइटरेटर पास करते, ठीक है। अभी मेरे को शुरू से ही लिखना है तो मैं एस डॉट बिगिन पास कर रही हूँ। अगर मेरे को कोई और स्ट्रिंग में लिखना होता अपना रिजल्ट तो मैं वहाँ पे वो स्ट्रिंग पास करती। एंड लास्ट में जो ऑपरेशन हमें परफॉर्म करना है, क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना है, टू लोअर, ठीक है। So this is a function to lower जो कि एक कैरेक्टर को उसके लोअर केस में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। So this transform function will convert all of the characters of our string to lowercase, and now we'll input all of these characters into a set. So we'll create a set of character data type and हम एक लूप लगाएंगे कि for auto character in my string S, I will insert in my set alphabets जो भी मेरा कैरेक्टर है, ठीक है। तो अब मेरे अल्फ़ाबेट्स सेट में सारे जो भी यूनिक कैरेक्टर्स हैं वो इंसर्ट हो गए हैं। अब अगर, अब अगर मेरे अल्फ़ाबेट्स सेट का साइज इक्वल टू 26 है, इक्वल टू 26 है, इसका मतलब मेरा, मेरे स्ट्रिंग में सारे ए टू जेड कैरेक्टर्स हैं। अगर नहीं है 26 तो मतलब कि विल रिटर्न फॉल्स, मतलब हमारी स्ट्रिंग में नहीं था। एंड यहाँ पे इसको लिख, यहाँ पे let's call the function. So if check all alphabets input string returns true, तो we will print has all, या फिर लेट्स जस्ट प्रिंट येस, जिसे हमारे आउटपुट में हमें बोला गया है टू प्रिंट येस, वरना वील प्रिंट नो।
तो इसको रन करते हैं and I give some random input. पहले रन पास तो इज प्रिंटिंग नो, ठीक है। Now let's give it the right input, D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ठीक है, तो now it is giving input, sorry output yes. ठीक है, तो बच्चों अब हमने सेट जो है कर लिया, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझ गया है। अब हम देखने वाले हैं different types of set. And पहला टाइप जो हम देखने वाले हैं वो है unordered_set. एक्चुअली पहला टाइप हम ऑलरेडी देख चुके हैं विच वाज ऑर्डर्ड सेट, जहाँ पे जो भी हमारे एलिमेंट्स थे सेट में वो ऑर्डर्ड फैशन में स्टोर हो रहे थे। तो unordered_set में, जैसे कि आप नाम से बता ही सकते हैं, no points for guessing, unordered_set में जो भी आपके एलिमेंट्स होंगे, वैल्यूज होंगी, वो अनऑर्डर्ड फैशन में स्टोर हो रही होंगी। तो how is unordered_set different from the set that we've already studied? Unordered_set में values are stored in unordered fashion. ठीक है, और ये ज़रूरी भी नहीं है कि जिस ऑर्डर में तुम एलिमेंट्स को इंसर्ट कर रहे हो उसी ऑर्डर में एलिमेंट्स स्टोर हो रहे हो। They are stored in some random order. बाकी जो चीज़ें हमने पढ़ी थी सेट के बारे में अभी तक, वो चीज़ें सेम रहेंगी। क्या यूनिक वैल्यू स्टोर हो रही होंगी हमारे सेट में? unordered_set में यूनिक वैल्यूज होंगी, values will be identified by itself, value will be identified by itself, मतलब कि कोई इंडेक्सिंग यहाँ पे नहीं हो रही होगी, and values cannot be modified inside set. ठीक है, तो ये तीन चीज़ें जो है ये सेम रह रही होंगी कि यूनिक वैल्यूज है हमारे में और सेट unordered_set में इंडेक्सिंग नहीं हो रही होंगी, तो values will be identified by itself and values can not be modified when inside a set. ठीक है, क्या चेंज हो रहा है यहाँ पे? चेंज ये हो रहा है कि values are now stored in unordered fashion. अब ये अनऑर्डर्ड फैशन में स्टोर करने का फ़ायदा क्या हो रहा है यहाँ पे unordered_set में? फ़ायदा ये हो रहा है कि यहाँ पे हमारा जो insertion, deletion and search operation है, जो तीन ऑपरेशंस हमने देखे थे, इंसर्शन, डिलीशन एंड सर्च, ये अभी तक हमने कितने देखे थे, O of log n time complexity देखी थी in ordered set. Unordered set में सारे जो ऑपरेशंस होते हैं ये ओ ऑफ वन मतलब कि कांस्टेंट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है इनकी ऑन एवरेज। ठीक है, तो average time complexity becomes O of one for all of these operations in unordered set, क्योंकि ये जो वैल्यूज़ हम सेट में डाल रहे हैं ये अब ऑर्डर्ड नहीं है इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में, they are in some random fashion. तो यहाँ पे retrieval of values, insertion of values, deletion of values, search of values सब जो है वो कांस्टेंट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का हो जाता है on average, not the worst time complexity, average time complexity O of one हो जाती है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये चीज़ कैसे हो रही है, ये हो रही है यूजिंग हैशिंग। ठीक है, हैशिंग आप लोगों को पता है, हमने अगर आपको रिफ्रेशर चाहिए इस पर एक बारी वो वाला हैशिंग वाला जो लेक्चर है उसको दोबारा जाके देख लीजिए। लेकिन हैशिंग में हमने देखा था कि hashing is a way in which we store, hashing is a way in which we convert bigger values into smaller values. जैसे हम एरेज में इंडेक्सिंग करते हैं, ऐसे हैशिंग में हम अपनी वैल्यूज़ की एक हैश वैल्यू निकालते हैं यूजिंग सम हैश फंक्शन। तो सपोज हमारी वैल्यूज़ जो है वो ये है, अब इन पे इन वैल्यूज़ को अगर हमें स्टोर करना है in unordered set using hashing, तो हम क्या करते हैं, एक हैश टेबल क्रिएट करते हैं with the help of a hash function. तो सपोज हमारा हैश फंक्शन है मॉड टेन, ठीक है, मॉड टेन मतलब कि जो भी रिमाइंडर होगा by after dividing it by ten, वो that will be return to me by my hash function which is mod ten. ठीक है, तो twenty three mod ten will give me three. तो क्या होगा, मैं एक हैश टेबल बनाऊंगी, ठीक है, जिसमें two three four five six seven and twenty three पे अगर मैं अपना हैश फंक्शन लगाऊंगी तो twenty three mod ten will be equal to three. तो थ्री के सामने मैं स्टोर कर दूंगी अपनी value twenty three. Similarly forty five mod ten will give me five, तो फाइव के सामने मैं स्टोर कर दूंगी फोर्टी फाइव। सिक्सटी सेवन स्टोर हो जाएगा सेवन के सामने, थर्टी टू स्टोर हो जाएगा टू के सामने, राइट। तो इंसर्शन आप देख रहे हो, इंसर्शन हम हैश, हैशिंग जब भी यूज़ होती है तो इंसर्शन, डिलीशन, रिट्रीवल, ये सब जो है ओ ऑफ वन बन जाता है, क्योंकि 23 को अगर मुझे इंसर्ट करना है तो मैं इसकी हैश वैल्यू निकालूंगी by applying the hash function, and जो भी वैल्यू आएगी उसके सामने मैं इस वैल्यू को स्टोर कर दूंगी। मुझे बाकी सारी वैल्यूज को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ऑन एन एवरेज केस। तो यहाँ पे insertion becomes O of one. Similarly अगर मुझे 23 को डिलीट करना है यहाँ पे या रिट्रीव करना है, मुझे ढूंढना है कि 23 कहाँ पे प्रेजेंट है मेरे डेटा स्ट्रक्चर में, तो मैं अगेन सेम उसकी हैश वैल्यू निकालूंगी यूजिंग द हैश फंक्शन। मुझे पता चल जाएगा 3 आया, अच्छा 3 के सामने प्रेजेंट होगा मेरा 23। तो रिट्रीवल, सर्च, डिलीशन भी मेरा ओ ऑफ वन बन जाएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे हैशिंग में डिटेल में नहीं जा रही क्योंकि ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं डिटेल में काफ़ी, बट आपको ये पता होना चाहिए कि unordered_set जो है वो हैशिंग के थ्रू इम्प्लीमेंटेड होता है, इसलिए इसमें जो आपका इंसर्शन, डिलीशन, सर्च, रिट्रीवल है ये सब O of one time complexity आता है एवरेज। तो unordered_set को अब कोड में देखते हैं। इसको कोड में यूज़ करने के लिए इसकी हेडर फाइल हमें इंक्लूड करनी पड़ेगी unordered_set, एंड जैसे हम set डिफाइन कर रहे थे वैसे ही unordered_set कर रहे होंगे। फिर से unordered_set, जो भी डेटा टाइप चाहिए हमें अपने set का, एंड हमारे unordered_set का नेम। अब इसमें हम वैल्यूज इंसर्ट कर सकते हैं जैसे कि हम कर रहे थे in our ordered set. Mostly जो member functions रहेंगे वो सेम ही रहेंगे। तो let me insert some values and then we try to print and see कि ये वैल्यूज जो है किस ऑर्डर में स्टोर हो रही है हमारे unordered_set में। तो प्रिंट करने के लिए I use a for each loop for auto value in S1, we print value. ठीक है, तो यहाँ पे 213 प्रिंट हो रहा है। तो आप देख रहे हो हमने इंसर्ट किस ऑर्डर में किया था, मैंने पहले 3 इंसर्ट किया था, फिर 1, फिर 2, फिर 1, एंड स्टोर किस ऑर्डर में हुई है 2 1 3। तो रैंडम ऑर्डर में ये जो वैल्यूज़ है ये इंसर्ट हो रही होंगी डिपेंडिंग ऑन जो भी हम, हम हैश फंक्शन यूज़ कर रहे हैं sets में, जो भी हैश वैल्यू आ रही है उस हिसाब से ये वैल्यूज़ स्टोर हो रही होंगी इन set. बट हाँ, आपने ये देखा कि अगर मैं 1 को 2 बार इंसर्ट कर रही हूँ तो मेरे set में एक ही बार आ रहा है, तो डुप्लीकेट वैल्यूज़ नहीं होंगी यहाँ पे, बट जो भी वैल्यूज़ होंगी वो अनऑर्डर्ड होंगी। तो अब एक बार ही unordered_set के जो भी फंक्शंस, member functions हैं उनकी टाइम एंड उनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देख लेते हैं। सबसे पहले इंसर्ट फंक्शन अगर हम देखें तो सिंगल एलिमेंट के लिए अगर हम सिंगल एलिमेंट इंसर्ट कर रहे हैं तो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी कांस्टेंट ओ ऑफ 1।
एवरेज केस में। एंड वर्स्ट केस की अगर मैं बात करूँ तो वर्स्ट केस में this would be O of n, O of n in worst case. And ये वर्स्ट केस कब आ रहा होगा? वर्स्ट केस आ रहा होगा जब हमारी unordered_set की जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं वो उसकी कैपेसिटी से इंक्रीज हो रहे होंगे, तो उस केस में हमें सारे एलिमेंट्स को रीहैश करना पड़ेगा एंड दोबारा उनको इंसर्ट करना पड़ेगा अपने बिगर साइज के unordered_set में। तो जब भी ऐसा हो साइज जो है कैपेसिटी से ज़्यादा होने लगे तो उस केस में हमें एक बड़ा सेट जो है वो अलोकेट करना पड़ेगा, मेमोरी में हमें सारी वैल्यूज़ को रीहैश करना पड़ेगा। इस वजह से हमारे वर्स्ट केस में O of n time complexity आ जाएगी। अगर यहीं पे हम मल्टीपल एलिमेंट्स इंसर्ट करें तो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी O of n on average, where n is number of elements जो कि हम इंसर्ट कर रहे हैं। एंड वर्स्ट केस में जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी वो होगी O of n into n plus one, ठीक है, वेयर एन इज जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हम इंसर्ट करें small n, and capital N is size of our unordered_set, ठीक है। तो यहाँ पे भी वर्स्ट केस तभी आएगा जब हमारी साइज और कैपेसिटी से इंक्रीज हो रही होगी और हमें री हैशिंग करनी पड़ेगी सारे वैल्यूज़ की, तो उस केस में हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी ये, ठीक है। So this is for insert. अब बात करते हैं डिलीशन की। तो डिलीशन के लिए जो इरेज फंक्शन है उसमें हम क्या-क्या पास कर सकते हैं? हम वैल्यू पास कर सकते हैं, हम आइटरेटर पास कर सकते हैं, मतलब कि पोजीशन पास कर सकते हैं, या फिर हम स्टार्ट आइटरेटर से लेके एंड आइटरेटर तक डिलीट कर सकते हैं यूजिंग दीज टू आइटरेटर्स। मतलब हमें पोजीशंस पास करनी है यहाँ पे, स्टार्ट एंड एंड पोजीशन, अगर हमें रेंज डिलीट करनी है फ्रॉम आवर सेट। तो यहाँ पे भी अगर हम सिंगल एलिमेंट डिलीट कर रहे हैं, सिंगल एलिमेंट, तो हमारी time complexity would be O of one on average and O of n in worst case, ठीक है, जैसे कि हमने इंसर्शन के लिए देखा था। एंड सिमिलरली अगर मल्टीपल एलिमेंट्स होंगे तो ओ ऑफ, सिमिलरली जैसे हमने इंसर्शन में देखा था मल्टीपल एलिमेंट्स होंगे तो वहाँ पे ओ ऑफ एन हो जाएगी हमारी average, where n, n is the number of elements being deleted.
So this is for deletion. Then अगर हम फाइंड फंक्शन की बात करें तो फाइंड फंक्शन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी O of one on average and O of n in worst case. Similarly count function की भी O of one average case में and O of n worst case में। फाइंड फंक्शन क्या करेगा? फाइंड फंक्शन हमें बताएगा कि वो जो वैल्यू v है अगर वो प्रेजेंट होगी हमारे unordered_set में तो हमें एक आइटरेटर मिल जाएगा pointing to that value v। अगर वो नहीं प्रेजेंट होगी तो we will get an iterator pointing to the end iterator, या I can say it will give me an end iterator. Count function क्या कर रहा था? Count function was giving me the number of occurrences of the value v। तो यहाँ पे भी क्योंकि डुप्लीकेट वैल्यूज नहीं प्रेजेंट है, सिर्फ यूनिक वैल्यूज प्रेजेंट है, तो या तो काउंट फंक्शन मुझे वन रिटर्न करेगा या जीरो। जीरो कब रिटर्न करेगा? जब वो वैल्यू प्रेजेंट है ही नहीं मेरे unordered_set में। Then there also some other functions related to hashing, जैसे कि if you want to check the load factor of your unordered_set, so you can use load factor function, which will give you the value of size of unordered_set divided by जो भी bucket count है, राइट? बकेट समझ गए ना आप? यहाँ पे जो भी जब भी हम हैशिंग करते हैं तो हमारी वैल्यूज जो है बकेट्स में ऐड की जाती हैं, ठीक है। These are buckets in a hash table जिसमें मेरी वैल्यूज़ को इंसर्ट किया जाता है depending on their hash values. तो जितने नंबर ऑफ बकेट्स होंगी that will be the bucket count. Similarly you can also similarly there is also another function called rehash, जहाँ पे आप एक वैल्यू x पास कर सकते हो। ये फंक्शन क्या करता है? ये क्या करता है? It sets the number of buckets, जो हमारा बकेट काउंट है, टू एक्स और मोर, ठीक है। तो उसके लिए आप रीहैश फंक्शन यूज कर सकते हो और इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है O of n average and O of n square in worst case. इसके अलावा जो साइज फंक्शन है, मैक्स साइज फंक्शन है, empty, clear, begin end functions similar हैं, जैसे कि हमने ऑर्डर्ड सेट में देखा था वैसे ही काम करेंगे वो unordered_set में भी। Let's move forward to another type of set, third type of set which is multiset. ठीक है, अब multiset में क्या स्पेशल है फ्रॉम दी सेट जो हमने देखा? multiset में ये स्पेशल है कि यहाँ पे कि it can store Duplicate values. Duplicate values. जैसे कि अभी हमने ऑर्डर्ड सेट में भी देखा, unordered_set में भी देखा था कि वहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं वो डुप्लीकेट नहीं स्टोर हो रही थी, सारी यूनिक वैल्यूज ही स्टोर हो रही थी। लेकिन multiset में it can store duplicate values, लेकिन बाकी जो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं सेट की वो सेम रहेंगी। क्या? जैसे कि दिस विल रिमेन ऑर्डर्ड, जो भी वैल्यूज स्टोर हो रही होंगी वो ऑर्डर्ड होंगी, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में। Value will be identified by itself and value cannot be modified in multiset. ठीक है, तो अब अगर हमारा ऐसा कोई यूज केस आता है जहाँ पे हम रिपीटेड वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं, डुप्लीकेट वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं, लेकिन हम ये वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं ऑर्डर्ड मैनर में, you want to store these values in an ordered fashion, या तो असेंडिंग या डिसेंडिंग, तो हम क्या यूज़ कर रहे होंगे? multiset हम यूज़ कर रहे होंगे। ठीक है, तो कोड में यूज़ करने के लिए we have to include the header file set. Multiset की अलग खुद की हेडर फाइल नहीं है, we have to include set only. And to define a multiset we write multiset, whatever the data type of our multiset is, and हमारा multiset का नेम। ठीक है, अब इसमें हम अपनी वैल्यूज़ को इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चार वैल्यूज़ हमने यहाँ पे इंसर्ट करी है एंड, uh, इसको अगर हम प्रिंट करके देखें सारी वैल्यूज़ को in our multiset, for auto value in multiset print value, तो यहाँ पे क्या प्रिंट हो रहा है? 1 2 3 3 प्रिंट हो रहा है, राइट। यहाँ पे आप देख रहे हो these values are being stored in an ordered fashion, ascending order में ये प्रिंट हो रही है। अगर मैं को डिसेंडिंग में करनी होती तो मैं यहाँ पे ग्रेटर इंट ऐड कर देती। ठीक है, इस केस में क्या होगा, डिसेंडिंग ऑर्डर में मेरी वैल्यूज स्टोर हो गई इन माई multiset. बट यहाँ पे जो भी अभी तक हमने क्या देख रहे थे, हम अगर कोई डुप्लीकेट वैल्यू ऐड कर रहे थे कर रहे थे तो वो सेट में स्टोर नहीं हो रही थी। multiset में अगर हम कोई डुप्लीकेट वैल्यू ऐड करते हैं तो वो स्टोर होती है। Multiset allows duplicate values, ठीक है। सो यहाँ पे थ्री जो है हम इसलिए दो बार देख पा रहे हैं। multiset के फंक्शंस और उनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखते हैं। सबसे पहले इंसर्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगेन जो इंसर्ट फंक्शन होगा उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी O of log n, where n is the size of our multiset. Deletion की अगर हम बात करें तो इरेज फंक्शन में अगर हम वैल्यू पास कर रहे हैं तो that will erase all of the instances of that value, ठीक है। तो अगर हमारे multiset में ये है and we से S M S dot erase two, तो टू सारी की सारी वैल्यूज जो है मेरे multiset से वो इरेज हो जाएंगे। या फिर हम यहाँ पे पोजीशन स्पेसिफाई कर सकते हैं, कोई आइटरेटर पास कर सकते हैं। तो अगर आपको अपने multiset में से कोई एक ही वैल्यू डिलीट करनी है, आपको सिर्फ ये वाला टू डिलीट करना है, तो उसके लिए आप इस टू पे पॉइंट करता हुआ एक आइटरेटर पास कर सकते हो, that will delete just this value two, ठीक है। तो इनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, O of log n. And, uh, तीसरा आप यहाँ पे एक रेंज भी पास कर सकते हो, स्टार्टिंग पोजीशन से लेके एंड पोजीशन तक या स्टार्टिंग आइटरेटर से लेके एंड आइटरेटर तक। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, लीनियर होगी ओ ऑफ एन, जहाँ पे n is the range from start position to end position, number of elements या values from start position to end position. Then we have the find function. Third is find function, which returns us the lower bound of element searched if found, else end iterator. Lower bound of the element search का मतलब क्या हुआ कि अगर मेरे सेट में ये वैल्यूज हैं and I say s dot find, ये एम एस जो भी नेम है मेरे सेट का, multiset का, M S dot find two, तो this will return me an iterator to this value two, ठीक है। जो भी पहला टू होगा उस पर मुझे एक आइटरेटर मिल जाएगा। अगर अगर टू नहीं प्रेजेंट होता तो it would have return me an end iterator. इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, O of log n.
Fourth, count operation, count function. This returns me number of occurrences. अब यहाँ पे number of occurrences of a particular element could be more than one as well. ठीक है, अभी तक तो हम सिर्फ यूनिक वैल्यूज़ के साथ डील करते हैं, इसलिए हमेशा काउंट जो है वो वन या ज़ीरो रिटर्न कर रहा था। अब जो है काउंट हमें कोई भी वन से भी ज़्यादा वैल्यू रिटर्न कर सकता है because there could be duplicate values in a multiset. इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? O of k plus log n. ठीक है, के क्या है यहाँ पे? K is the number of occurrences. And यहाँ पे lower bound upper bound functions भी हम देख सकते हैं, जैसे कि हमने ऑर्डर्ड सेट में देखे थे। लोअर बाउंड फंक्शन क्या करेगा? हमें एक आइटरेटर देगा, iterator pointing to first occurrence, first occurrence of value if present, else it what it will return, it will return the next greater value. And upper bound में क्या होता था? Upper bound में it used to always return position of next greater value. ठीक है, यहाँ पे भी ये पोजीशन है। Lower bound upper bound functions हमें हमेशा एक आइटरेटर ही रिटर्न कर रहे होंगे, विच इज पोजीशन, ठीक है, ऑफ एन एलिमेंट। तो लोअर बाउंड में अगर हम एक वैल्यू सर्च कर रहे हैं वी अपने multiset में, तो अगर वो प्रेजेंट होगी तो we'll get the iterator to the first instance of that value, वरना अगर वो प्रेजेंट नहीं है तो we'll get the just the next greater position वाली नेक्स्ट ग्रेटर वैल्यू की पोजीशन। अपर बाउंड में will always get the position of the next greater value. And इन दोनों की कॉम्प्लेक्सिटी जो होगी वो होगी ओ ऑफ लॉग एन। ठीक है, तो ये हमने कुछ member functions देख लिए फॉर multiset. रिविजन कर लेते हैं एक बार अभी तक जो भी हमने पढ़ा है। सेट में हमने क्या देखा? सेट में हमने देखा कि वहाँ पे we use to store unique values in ordered fashion. फिर हमने देखा unordered_set होता है जहाँ पे यूनिक वैल्यूज तो होती है लेकिन अनऑर्डर्ड मैनर में। फिर हमने देखा multiset जहाँ पे वैल्यूज ऑर्डर्ड तो होती हैं लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो यूनिक हो, डुप्लीकेट वैल्यूज भी हो सकती है। तो अब फोर्थ परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन क्या बचा, आप लोग गेस कर सकते हो It's unordered multiset, जहाँ पे ना ही वैल्यूज ऑर्डर्ड फैशन में होंगी एंड ना ही ज़रूरी है कि वो यूनिक हो। तो unordered multiset में it allows duplicate values and at the same time these values are values are not ordered. They are not stored in some particular order. बाकी जो दो चीज़ें हैं वो सेम रहेगी कि वैल्यूज़ की वैल्यू कैन बी आइडेंटिफाइड, या I should say value will be identified by itself and values cannot be modified in an unordered multiset. ठीक है, unordered multiset को अगर हम कोड में देखें तो इसको यूज़ करने के लिए हमें हेडर फाइल इंक्लूड करनी पड़ेगी unordered set. तो इसमें कुछ वैल्यूज इंसर्ट करते हैं randomly, ms1 dot insert 8, and now if we see all the values, how they are stored in our unordered multiset. तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो वैल्यूज है these are unordered, कोई पर्टिकुलर ऑर्डर में नहीं स्टोर हो रही है ये values, and duplicate values store हो रही हैं यहाँ पे, राइट। 4 हमने दो बारी इंसर्ट किया था तो 4 यहाँ पे दो बारी है, ठीक है। So this is how unordered multiset works. Now unordered होने का यही फ़ायदा होता है कि यहाँ पे जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है ऑपरेशंस की वो डिक्रीज हो जाती है, राइट। तो अगर हम यहाँ पे देखें इंसर्ट फंक्शन, इंसर्ट फंक्शन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, तो एवरेज केस में this would be O of 1 and worst case में it would be O of n, where n is the number of elements in my unordered multiset, and this is for single element.
मल्टीपल एलिमेंट्स अगर हम ऐड कर रहे हैं, मल्टीपल एलिमेंट्स अगर हम ऐड कर रहे हैं तो उस केस में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी O of n small n on average where n is the number of elements that we are adding, and worst case में होगी O of n into big N plus one in the worst case. ठीक है, और ये वर्स्ट केसेस कब होंगे मैंने आपको समझा दिया था, जहाँ पे भी रीहैशिंग हो रही होगी because of size becoming more than capacity, तो वहाँ पे हमारा वर्स्ट केस हिट हो रहा होगा एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी। फिर सेकंड डिलीशन में अगर हम इरेज फंक्शन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे एवरेज केस में होगी O of one time complexity. अगर हम एक एलिमेंट डिलीट कर रहे हैं, मल्टीपल एलिमेंट्स डिलीट कर रहे हैं, तो O of n where n is the number of elements we deleting, and worst case में this will become O of n where n is the where n is the size of our unordered multiset. ठीक है, फाइंड फंक्शन अगर हम देखें तो फाइंड फंक्शन जो कि हमें या तो आइटरेटर रिटर्न करता है to the first instance of the element, या फिर अगर वो नहीं प्रेजेंट होता है तो हमें एंड आइटरेटर रिटर्न करता है। तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, अगेन ओ ऑफ वन होगी on average and O of n in worst case. Similarly count function में हमारी ओ ऑफ एन होगी एवरेज केस में where n is the number of occurrences and O of capital N होगी वर्स्ट केस में where n is the size of the unordered multiset. यहाँ पे अगेन क्योंकि ये अनऑर्डर्ड है इसलिए यहाँ पे हैशिंग की मदद ली जा रही होगी for implementing an unordered multiset. तो जो हैश रिलेटेड आपके फंक्शंस हैं like rehash, getting the load factor, getting the max load factor, वो सब फंक्शंस जैसे कि हमने unordered_set में देखे थे वो सेम रहेंगे। ठीक है, let's look at some MCQs now. तो हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है, बहुत कुछ कवर कर लिया, एक बार जल्दी से रिवाइज करते हैं। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, सेट पढ़ा था। सेट में हम यूनिक वैल्यू स्टोर करते हैं ऑर्डर्ड मैनर में, असेंडिंग या डिसेंडिंग। फिर हमने पढ़ा unordered_set, जहाँ पे यूनिक वैल्यू स्टोर होती है लेकिन अनऑर्डर्ड वे में। फिर हमने पढ़ा, फिर हमने पढ़ा multiset, जहाँ पे वैल्यूज ऑर्डर्ड फैशन में स्टोर होती है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ यूनिक वैल्यू स्टोर हो, डुप्लीकेट वैल्यूज भी प्रेजेंट हो सकते हैं। तो मल्टी जो आ रहा है सेट के सामने उसे हमें पता चल रहा है कि हाँ multiple instances of an element हो सकते हैं इन अ multiset.
एंड फिर हमने पढ़ा unordered_multiset, जहाँ पे वैल्यूज अनऑर्डर्ड रहेंगी एंड वैल्यूज रिपीट भी हो सकते हैं। तो ये हमने चार तरह के sets आज कवर कर लिए हैं। मैक्सिमम टाइम हमने फर्स्ट जो ऑर्डर्ड सेट पढ़ा था उस पर दिया था हमने, क्योंकि अगर वो आपको समझ में आ जाता है तो फिर बाकी जो Types हैं उनमें बस आपको ये समझने की ज़रूरत है कि वो ऑर्डर्ड सेट से कैसे डिफरेंट है, तो आपको हर चीज़ याद रहेगी। ठीक है, अब करते हैं एमसीक्यू। तो इसको ऑफ कोर्स कोशिश कीजिए खुद करने की, हो सकता है आपने ऑलरेडी कर भी लिया हो। डिस्कस करते हैं। हमें बताना है कि इस कोड का आउटपुट क्या होगा। तो हमने यहाँ पे क्या क्रिएट किया है, एक multiset क्रिएट किया है। multiset मतलब कि multiple values will, multiple occurrences of a value will be allowed, repetitive values will be allowed, लेकिन ये ऑर्डर्ड वे में होंगी। तो हमें यहाँ पे बताना है कि इस कोड का आउटपुट क्या होगा। हमने यहाँ पे एक multiset डिफाइन किया है जिसमें हम कुछ स्ट्रिंग्स जो है इंसर्ट कर रहे हैं, एप्पल, बॉल, college wallah, कॉलेज, कैट, कॉलेज। अब यहाँ पे multiset में हमारी मल्टीपल वैल्यूज़ अलाउड होंगी, लेकिन ये वैल्यूज़ हमारी असेंडिंग ऑर्डर में प्रेजेंट होंगी। तो सबसे पहले कौन सी वैल्यू प्रेजेंट होगी? सबसे ऊपर प्रेजेंट होगी एप्पल, लेक्सिकोग्राफिकली अगर हम देखें तो। फिर होगा बॉल, फिर सी से सबसे पहले होगा कैट, फिर आएगा कॉलेज दो बार, college, college and then college wallah। ठीक है, तो ये हमारे multiset में स्ट्रिंग्स होंगी। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, S dot erase, S dot find college, S dot end. S dot erase जो है वो हमें पता है कि डिलीट कर देता है एलिमेंट्स को। अब यहाँ पे दो वेरिएबल्स हम पास कर रहे हैं इन आर इरेज फंक्शन, मतलब कि हम एक स्टार्ट आइटरेटर पास कर रहे हैं और एक एंड आइटरेटर पास कर रहे हैं। स्टार्ट आइटरेटर से एंड आइटरेटर तक की सारी values will get deleted. Start iterator हमारा क्या है, एस डॉट फाइंड कॉलेज। तो S dot find college will return us an iterator to the first instance of college string. तो यहाँ पे फर्स्ट इंस्टेंस ऑफ कॉलेज कहाँ है, यहाँ है। तो यहाँ पे होगा हमारा स्टार्ट आइटरेटर। एंड आइटरेटर क्या है, एस डॉट एंड। तो S dot end gives us an iterator to the position after the last element, last element के बाद, मतलब कि मेरा एंड आइटरेटर इज हियर। तो यहाँ से लेके यहाँ तक के जो सारे एलिमेंट्स हैं, जो स्ट्रिंग्स हैं, वो मेरे set से रिमूव हो जाएंगे। तो बचा क्या मेरे multiset में, एप्पल, बॉल एंड कैट। तो correct answer here would be, if I print all of the elements of a multiset, correct answer would be C.
नेक्स्ट एमसीक्यू में क्या है, यहाँ पे हम एक सेट क्रिएट कर रहे हैं। सेट में क्या होता है, हमारी यूनिक वैल्यूज होती हैं और ऑर्डर्ड स्टेट में होती हैं। उसके बाद हमने एक वेरिएबल डिफाइन किया एन, एंड देन हम दो नेस्टेड लूप्स लगा रहे हैं। जो आउटर लूप है वो चल रहा है ज़ीरो से लेके थ्री तक और इनर लूप जो है वो चल रहा है ज़ीरो से लेके थ्री तक, ठीक है। If n modulo two is equal to equal to zero then s dot insert one, वरना s dot insert j, and then we are increasing n by one. तो हमारे सेट में क्या वैल्यूज आएंगी? सबसे पहले हमारे आई की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है, जे की वैल्यू ज़ीरो है, फिर एन की वैल्यू करंटली क्या है, ज़ीरो, तो zero modulo two would give us zero. तो वील इंसर्ट एस में क्या, अपने सेट में क्या इंसर्ट करेंगे हम, आई इंसर्ट करेंगे विच इज़ ज़ीरो, तो ज़ीरो इंसर्ट हो जाएगा हमारे सेट में। उसके बाद एन की वैल्यू बढ़ जाएगी, एन जो है वो ज़ीरो था वो वन हो गया, एंड जे की भी वैल्यू बढ़ जाएगी, j will also become one. Now n modulo two will give us one, don't give us zero. हम बेसिकली यहाँ पे ये चेक करें कि एन जो है वो ऑड है या इवन। अगर इवन है तो हम आई इंसर्ट करें, अगर ऑड है तो हम जे इंसर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे एन जो है अब ऑड है तो हम जे इंसर्ट कर देंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट केस में जे की वैल्यू हो जाएगी टू, एन की भी वैल्यू हो जाएगी टू। अब एन जो है वो इवन हो गया तो वील इंसर्ट आई, ज़ीरो इंसर्ट होगा, लेकिन zero is already present in our set तो it won't be added again. In the next iteration हमारी जे की वैल्यू थ्री हो जाएगी और हमारी एन की भी वैल्यू थ्री हो जाएगी। नाउ एन इज ऑड तो हम एस में इंसर्ट करेंगे जे, तो यहाँ पे थ्री जो है वो इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब जे की वैल्यू जो है वो थ्री हो गई, तो ये कंडीशन जो है अगर जे प्लस प्लस करेंगे तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, तो हम इस वाले लूप से बाहर आ गए। अब आई की वैल्यू अपडेट होगी हमारी, सो आई की वैल्यू बिकम्स वन एंड जे की वैल्यू बिकम्स ज़ीरो अगेन। नाउ एन की वैल्यू लास्ट क्या थी, एन की वैल्यू होके अपडेट होके हो गई थी फोर, तो एन इज इवन हियर, तो वी विल इंसर्ट आई। यहाँ पे वन जो है ऑलरेडी एडेड है तो उसको हम दोबारा इंसर्ट नहीं करेंगे। एंड देन नेक्स्ट केस में हमारा एन अपडेट हो जाएगा, जे अपडेट हो जाएगा। अब हमारा एन जो है वो ऑड है तो J will get inserted, one again present है ऑलरेडी। नेक्स्ट केस में n will become six, j will become two.
N is what? N is even, तो we will insert i which is 1 which is already there, तो यहाँ पे कुछ नहीं होगा, एंड हमारा n will become 7, j will become 3. अब n is odd, तो we will insert j, 3 is already present, तो कुछ चेंज नहीं होगा। N will become 8 and j become 4. J के 4 बनते ही हमारी ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, हम लूप से बाहर आ जाएंगे। I की वैल्यू अपडेट हो जाएगी टू 2 एंड j की वैल्यू अपडेट हो जाएगी टू 0। ठीक है, अब I is equal to 2 के लिए पूरा लूप चलेगा। यहाँ पे क्या होगा, ए, n जो है वो इवन है तो हम इंसर्ट कर देंगे I। अब I की वैल्यू क्या है, 2, यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है तो 2 will get added. कहाँ पे ऐड होगा, यहाँ पे, and it will continue. I think आगे हमें करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको दिख रहा है सोल्यूशन जो है वो यही आएगा, क्योंकि multiple instances of the value will not be present in an ordered set, and 0 1 2 3 जो है वो हमारे सेट में ऑलरेडी प्रेजेंट है। ठीक है, so our solution will here be B option. हमें एक्चुअली ये दोनों लूप्स चलाने की ज़रूरत भी नहीं थी, हम ऐसे ही देख सकते थे कि हम या तो आई की वैल्यू इंसर्ट कर रहे हैं या फिर जे की वैल्यू इंसर्ट कर रहे हैं। एंड आई और जे की क्या वैल्यूज़ हो सकती है, 0 से 3 तक हो सकती है, 0 1 2 3। तो क्योंकि ये सेट है इसलिए 0 1 2 3 जो है कि कोई रिपीटेड वैल्यूज़ नहीं होंगी, एक एक बार ही प्रेजेंट होंगी और वो ऑर्डर्ड फैशन में होंगी। तो we could have simply said कि this is our solution. Now let's come back to coding questions. तो यहाँ पे एक सिंपल क्वेश्चन है आपके लिए which says कि given n integers where there can be duplicates, we have to print the second smallest integer. And if it does not exist, तो we have to print minus 1. तो हमें यहाँ पे एक तो n दे रखा होगा कि कितने इंटीजर्स हैं और एक वेक्टर दे रखा होगा with n number of integers, इसका साइज n होगा, एंड हमें बताना है कि उन n इंटीजर्स में से सेकंड स्मॉलेस्ट इंटीजर कौन सा है। तो हम यहाँ पे कौन से टाइप ऑफ सेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, सोचिए। यहाँ पे हमें एक तो डुप्लीकेट वैल्यूज़ नहीं चाहिए, राइट, और हमें ऑर्डर्ड फैशन में चाहिए ताकि हम सेकंड स्मॉलेस्ट इंटीजर निकाल पाएँ। तो इसलिए हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे होंगे ऑर्डर्ड सेट की, जहाँ पे ना ही हमारे पास डुप्लीकेट वैल्यूज़ प्रेजेंट होती है एंड जो वैल्यूज़ प्रेजेंट होती है वो ऑर्डर्ड फैशन में होती है। तो अगर हम अपनी वैल्यूज़ को सबको एक set में डाल दे एंड जो फर्स्ट एलिमेंट छोड़ के जो सेकंड एलिमेंट होगा मेरे set में, क्या वो सेकंड स्मॉलेस्ट होगा? क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट मेरे set में असेंडिंग ऑर्डर में प्रेजेंट होती है सारी वैल्यूज, तो first element will be the smallest integer, second value will be the second smallest integer. And we also don't have to worry about duplicates कि अगर स्मॉलेस्ट इंटीजर दो बारी प्रेजेंट हो तो सेकंड जो सेकंड पोजीशन है वहाँ पे हमारा सेकंड स्मॉलेस्ट इंटीजर होगा, यानी क्योंकि डुप्लीकेट्स वैसे ही स्टोर नहीं होते हमारे सेट में। तो यूज़र से सबसे पहले हम एक इनपुट लेंगे n, which will be the size of our vector, and then we can create एक vector int v of size n, जिसकी वैल्यूज़ को, एलिमेंट्स को हम इनपुट ले सकते हैं using a for loop. Let's also add the header files जो कि हमें यहाँ पे, जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे होंगे, वेक्टर यूज़ कर रहे हैं हम यहाँ पे, एंड हम set यूज़ कर रहे होंगे, राइट। तो आफ्टर टेकिंग द इनपुट हमें क्या करना है, we we can traverse through our vector and insert all of the elements of our vector inside our set. तो पहले एक set बनाते हैं, set int s, एंड इसमें इंसर्ट करने के लिए values will traverse all of the values inside our vector. तो for auto value in vector v, we'll insert it into our set. अब सेकेंड एलिमेंट हमें चाहिए for second smallest number, right. तो सेकेंड पोजीशन पे जो एलिमेंट है उसको हम कैसे ले सकते हैं? सबसे पहले एक आइटरेटर बनाते हैं, auto iterator is equal to s dot begin. ठीक है, तो फर्स्ट एलिमेंट जो है हमारा, जो कि स्मॉलेस्ट एलिमेंट होगा, उस पर मुझे एक आइटरेटर मिल गया। अब मैं इस आइटरेटर को एक पोजीशन से आगे बढ़ा सकती हूँ and now the iterator will be pointing to my second smallest integer जो कि सेकंड पोजीशन पे प्रेजेंट है। So second smallest number star ITR. तो यहाँ पे सेकंड स्मॉलेस्ट नंबर इज 2।
Right, that was an easy question. अब थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देखते हैं जहाँ पे हम सेट्स का यूज़ कर सकते हैं। इस क्वेश्चन में हमें बोल रहे हैं कि given the number of questions as n, marks for the correct answers as P and Q, marks for the incorrect answer. One can either attempt to solve the question in an examination and get either P marks if the answer is right or Q marks if the answer is wrong, or leave the question unattended and get 0 marks. The task is to find the count of all the different possible marks that one can score in the examination. तो यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस हैं किसी एग्जामिनेशन में, n number of questions वो हमें दे रखा होगा एंड हमें दे रखा है कि अगर आप किसी क्वेश्चन को करेक्ट आंसर करते हो तो आपको पी पॉइंट्स मिलेंगे एंड अगर आप किसी क्वेश्चन को इनकरेक्टली आंसर करते हो तो आपको क्यू पॉइंट्स या मार्क्स मिलेंगे एंड अगर आप उसको नहीं सॉल्व करते तो आपको ज़ीरो मार्क्स मिलेंगे। हमें ये बताना है कि what are what is the count of all the different possible marks, मतलब कि इस एन पी क्यू के कॉम्बिनेशन में कितने डिफरेंट मार्क्स हो सकते हैं, क्या क्या different marks can the students score with this combination of N, P and Q. तो यहाँ पे हमें एक एग्जाम्पल भी दे रखा है कि suppose n is equal to two, p is equal to one and q is equal to minus one. तो हमारे पॉसिबल मार्क्स, तो यहाँ पे क्योंकि दो क्वेश्चन है तो या तो वो दोनों क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं अनअटेंडेड तो ज़ीरो मार्क्स होंगे टोटल, या फिर वो एक क्वेश्चन को कर सकते हैं तो वन मार्क होगा टोटल, या फिर वो एक क्वेश्चन सही एंड एक क्वेश्चन गलत कर सकते हैं तो अगेन ज़ीरो होगा। वो दोनों क्वेश्चन सही कर सकते हैं तो टू होगा स्कोर, दोनों क्वेश्चन गलत कर सकते हैं तो माइनस टू होगा स्कोर, एंड एक छोड़ सकते हैं और एक क्वेश्चन गलत कर सकते हैं तो उसमें माइनस वन होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो डिस्टिंक्ट मार्क्स आए वो क्या क्या आए, minus one, minus two, two, zero, one, right. तो ये कितने हैं, फाइव, फाइव केसेस या five different possible marks that a student can score with these values of N, P, Q. ठीक है, तो यहाँ पे जो एन क्वेश्चंस हैं उनमें से उनके तीन पार्ट्स हो सकते हैं। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं वो करेक्ट आंसर करें, कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं वो इनकरेक्ट आंसर करें, और कुछ क्वेश्चंस हो सकता है वो अनअटेंडेड छोड़ दे।
राइट। करेक्ट के लिए उनको स्कोर, करेक्ट क्वेश्चंस के लिए उनको स्कोर मिलेगा पी, इनकरेक्ट के लिए क्यू और अनअटेंडेड के लिए ज़ीरो। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें डिफरेंट कॉम्बिनेशंस देखने पड़ेंगे of this correct number of questions, incorrect number of questions and unattended number of questions. लेकिन हमें ये पता है कि इन तीनों को ऐड करके हमेशा एन आना चाहिए, राइट। तो अगर हम दो लूप्स यूज़ करें, one loop for all the different number of correct questions, की correct number of questions that can go up to zero to N, ठीक है, एंड इसके लिए हम एक यू लूप यूज़ करें आई का, एंड इनकरेक्ट के लिए हम यूज़ करें एक लूप जे का, जो कि अगेन ज़ीरो टू एन जा सकते हैं number of incorrect questions. And तीसरा जो अनअटेंडेड होंगे वो कितने होंगे, that will always be N minus I minus J, ठीक है। तो यहाँ पे दो लूप्स हमें लगाने पड़ेंगे, तीन लूप्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, राइट, क्योंकि अनअटेंडेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो always we can find out as n minus जितने नंबर ऑफ करेक्ट क्वेश्चंस हैं एंड जितने नंबर ऑफ इनकरेक्ट क्वेश्चंस हैं, राइट। तो using two nested loops we'll be able to find all the different combinations of कितने करेक्ट क्वेश्चंस होंगे, कितने इनकरेक्ट क्वेश्चंस होंगे एंड कितने अनअटेंडेड क्वेश्चंस होंगे। फिर for every combination we can find कितने मार्क्स होंगे total by adding P into I, P into जितने भी नंबर ऑफ करेक्ट क्वेश्चंस हैं, फिर क्यू इंटू जितने भी नंबर ऑफ इनकरेक्ट क्वेश्चंस हैं, जीरो इंटू अनअटेंडेड, तो जीरो के लिए हमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो that will give us some possible marks जो कि इस कॉम्बिनेशन में आ सकता है। वो मार्क्स, क्योंकि हमें सिर्फ यूनिक वैल्यूज चाहिए, हमें सारे पॉसिबल काउंट बताने हैं ऑफ कितने यूनिक मार्क्स आ सकते हैं, तो उसके लिए हम एक सेट यूज़ कर सकते हैं and we can use an unordered set here, क्योंकि हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि ये जो वैल्यूज़ हैं ये ऑर्डर्ड रही या नहीं, हमें तो सेट का साइज़ बताना होगा एंड में कि कितनी यूनिक वैल्यूज़ हो सकते हैं। तो we can use an unordered set जिसमें सिर्फ यूनिक वैल्यूज़ होंगी लेकिन वो अनऑर्डर्ड फैशन में स्टोर्ड होंगी, ठीक है। तो इसको कोड में देखते हैं। तो इनपुट में will be given N, P and Q, जो कि हम यूज़र से इनपुट ले रहे होंगे। इसके बाद हम दो नेस्टेड लूप्स लगाएंगे। पहला लूप फॉर करेक्ट आंसर्स हम ले सकते हैं जो कि ज़ीरो से लेके एन तक जाएगा। Then another loop J for incorrect answers, and these loops will run till less than equal to n, right? क्योंकि करेक्ट आंसर्स जो है वो ज़ीरो भी हो सकते हैं एंड करेक्ट आंसर्स जो मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस है हो सकता है वो सारे क्वेश्चंस करेक्टली आंसर हो। तो करेक्ट आंसर्स के भी इनकरेक्ट आंसर्स का भी जो नंबर है that can go up, go from zero up till n which is the total number of questions. ठीक है, तो यहाँ पे जो इंट सॉल्व्ड या I should write correct questions that is equal to I, int incorrect that is equal to j, and int unattended number of questions that will be equal to n minus I minus j. Now यहाँ पे ये भी केस हो सकता है कि I और j की वैल्यू, I plus j की वैल्यू इज मोर देन n, तो उस केस में अनअटेंडेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो माइनस में चले जाएंगे, नेगेटिव हो जाएंगे, एंड जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप सॉल्व कर रहे हो that can not be negative, right? तो we can have a check here कि if unattended is more than 0 या more than equal to 0, उस केस में ही we will find the score. What will be the score? Int score will be equal to जो मेरे करेक्ट नंबर ऑफ क्वेश्चंस है into P plus incorrect number of questions जो है into Q. And इस स्कोर को स्टोर करने के लिए we'll create an unordered set of data type int and we'll say s dot insert score. ठीक है, लास्ट में जो नंबर ऑफ जो हमारा आंसर होगा वो क्या होगा? S dot size. S dot size will give us S dot size will give us the count of all the possible marks with this combination of NPQ. यहाँ पे ऑल्सो हम एल्स कंडीशन भी ऐड कर सकते हैं जिसमें हम ब्रेक डाल सकते हैं, क्योंकि एक बार अगर i plus j की वैल्यू, इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, राइट, ब्रैकेट्स लगा के, तो एक बार अगर i plus j की वैल्यू n से ज़्यादा चली गई है तो उसके बाद मुझे j की वैल्यू और बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, तो I can break this j का loop and then increase and then start from another value of i.
Let's run this. हमारे एन पी क्यू की वैल्यूज़ थी two, one and minus one, तो यहाँ पे हमारा आंसर आ रहा है फाइव। ठीक है, हम प्रिंट भी करवा के देख सकते हैं हमारे सेट में क्या-क्या पॉसिबल स्कोर्स आ रहे हैं। तो ये पॉसिबल स्कोर्स हैं हमारे जो कि अभी हमने देखे थे। एंड, uh, अगर इस कोड की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में बात करें कि तो यहाँ पे हम क्योंकि नेस्टेड लूप्स यूज़ कर रहे हैं तो time complexity would be O of n square and space complexity would be O of n because we are using a set to store all of the distinct scores. That is all for today's lecture, जहाँ पे हमने सेट पढ़ा, सेट के टाइप्स पढ़े। सबसे पहले हमने पढ़ा ऑर्डर्ड सेट, जहाँ पे values are stored in an ordered fashion and unique values are stored. फिर हमने member functions देखे जो कि ऑर्डर्ड सेट पे यूज़ होते हैं, हमने उनको इम्प्लीमेंट करके देखा। ऑर्डर्ड सेट में जो इंसर्शन, डिलीशन, सर्च की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थी वो कितनी थी, ओ ऑफ लॉग एन। फिर हमने देखा unordered_set, जहाँ पे वैल्यूज जो है वो यूनिक होती है लेकिन not stored in ordered manner. तो यहाँ पे जो हमारा इंसर्शन, डिलीशन, सर्च, रिट्रीवल होते हैं, ये operations they come out to be of time complexity O of one in the average case. फिर हमने दो और टाइप्स देखे, एक देखा हमने multiset, जहाँ पे duplicate values could be allowed but they are stored in a particular order, या तो असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग। यहाँ पे अगेन जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखी हमने इंसर्शन, डिलीशन, सर्च की, that was O of log n. And finally हमने देखा unordered multiset, जहाँ पे values will not be stored in an ordered fashion and duplicate values will be allowed, जहाँ पे अगेन हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ रही थी O of one in the average case for insertion, deletion and search. Thank you so much for watching this video. Keep practicing questions sets पे, जहाँ से भी आपको मिले, लीटकोड पे या जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज़ कर रहे हैं। सेट के अलग से क्वेश्चंस ज़्यादा नहीं होते, लेकिन set will be used with other topics, other data structures या अदर, अदर एल्गोरिदम्स। जब हम प्रैक्टिस करेंगे इनके क्वेश्चंस तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि हमें कोई ऐसा डेटा स्ट्रक्चर चाहिए जो कि यूनिक वैल्यू स्टोर करे या फिर ऑर्डर में, अ, वैल्यू स्टोर करे, तो वहाँ पे फिर हम सेट का इस्तेमाल करेंगे। इसलिए सेट आपको पता होना चाहिए एंड जो भी क्वेश्चंस मिले आपको थोड़े बहुत, प्लीज़ उनको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। I see you in the next video. तब तक के लिए take care and good bye.